Do you know कि सबसे ज्यादा घबराहट कब होती है? जब हमारा नेक्स्ट डे एग्जाम हो और उस दिन हम बैठकर जब सोचे अपनी बुक को लेकर तो हमें लगे कि हमें तो कुछ भी नहीं आता है। अरे इतना सब कुछ पढ़ लिया लेकिन फिर भी बुक देखकर लगता है कि नहीं, हमें तो कुछ भी नहीं आता है और अब नेक्स्ट डे एग्जाम है तो आज की डेट में सारा सिलेबस कैसे कवर होगा। तो यहाँ पर भी आपको बिल्कुल घबराने की जरूरत नहीं है, because we are here. हम आपके लिए लेकर आए हैं पूरे के पूरे चैप्टर्स को only short duration of time में। अगर आपके पास ओनली वन डे है और अगर आपके पास ओनली हाफ डे भी है तब भी आप अपना पूरा का पूरा सिलेबस बहुत अच्छे से कंप्लीट कर सकते हो and in a very short duration of time. मतलब कि हम सारे चैप्टर्स का हम रिवीजन स्टार्ट करने वाले हैं अब according to your syllabus, and वो सब कैसे होंगे तो बिल्कुल समराइज्ड फॉर्म में होंगे, because exam time के अंदर हमें पूरी बुक की जरूरत नहीं होती है, हमें नोट्स की जरूरत नहीं होती है, हमें जस्ट ऐसे पर्सन की जरूरत होती है जो जस्ट हमें आकर एक घुट्टी पिला जाए और सारे के सारे सिलेबस को हमारे माइंड में उतार के चला जाए। तो वही घुट्टी हम आपको देने आए हैं कि जस्ट हम शॉर्ट शॉर्ट, अ, टॉपिक्स को बहुत ही इजीली कंप्लीट कर लेंगे और बहुत शॉर्ट ड्यूरेशन ऑफ टाइम में आपका चैप्टर आपके लिए पूरा रिवाइज भी हो जाएगा और आपको माइंड में पूरा का पूरा सेट भी हो जाएगा और सब कुछ रिवाइज भी होगा। तो आपको ऐसे लगेगा कि हाँ, हाँ अब हमें सब कुछ लर्न हो चुका है। और ऑब्वियसली आपने जब सब कुछ लर्न किया है और उसके बाद आप लास्ट मोमेंट पे अगर आप बोले कि नहीं सब वैनिश हो चुका है तो वो तो बिल्कुल पॉसिबल नहीं है, ना ही ऐसा होना चाहिए। तो बस इसीलिए हमें क्या करना है, शॉर्ट ड्यूरेशन ऑफ टाइम में पूरे चैप्टर को रिवाइज करना है। So I Lavina Kumawat welcoming you all at Scoreshala. हम स्टार्ट करेंगे हमारे लाइफ प्रोसेस के चैप्टर से। तो ये जो लाइफ प्रोसेस है बेसिकली ये होता क्या है, तो ये हमको बहुत अच्छे से पता है, ऑलरेडी हम सब कुछ डिटेल में पढ़ चुके हैं कि जो भी प्रोसेस हमारी लाइफ को चलाने के लिए जरूरी है, यानी कि एट द, uh, एट प्रेजेंट हमारी बॉडी के अंदर जितने भी प्रोसेस कंटिन्यूअसली चल रहे हैं उनको हम क्या कहते हैं, लाइफ प्रोसेस कहते हैं। और इनके बिना हमारी लाइफ बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं है। देखो थोड़ा सा हम सारी चीजों को फास्ट मोड पे लेके चलेंगे ताकि आपको जल्दी से चीजें समझ में भी आ जाए और हमारा चैप्टर हमारे लिए बहुत जल्दी रिवाइज भी हो जाए। चलो, तो लाइफ प्रोसेस में हमें बहुत अच्छे से पता है द फर्स्ट थिंग जो हमें रिक्वायर्ड है वो है न्यूट्रिशन, बिकॉज हमारी बॉडी को चलाने के लिए क्या चाहिए होती है, एनर्जी चाहिए। तो वो एनर्जी कहाँ से आएगी, जब हम फूड इंटेक करेंगे, और फूड इंटेक करोगे इसका मतलब न्यूट्रिशन लेंगे हम। देन हम देखें तो हमारी बॉडी का मेटाबॉलिज्म, उसके बाद आता है रिप्रोडक्शन। रिप्रोडक्शन वैसे अभी हम नहीं पढ़ने वाले हैं इस चैप्टर में, एटलीस्ट नहीं पढ़ने वाले हैं। उसके अलावा ट्रांसपोर्टेशन, रेस्पिरेशन एंड एक्सक्रीशन। तो हमें इस चैप्टर के अंदर जो कवर करना है वो है हमारा न्यूट्रिशन, देन हम पढ़ेंगे, अ, रेस्पिरेशन के बारे में, उसके बाद हमारा transportation and the last thing will be excretion. तो बाकी को देख के हमें घबराने की जरूरत नहीं है कि हमें इतना सारा पढ़ना है क्या, नहीं, इतना सारा नहीं पढ़ना है। बहुत चार टॉपिक है, बहुत छोटे छोटे टॉपिक्स है ये भी। अगर आपने पूरे के पूरे चैप्टर को बहुत अच्छे से अगर पढ़ा है तो आपके लिए तो ये बहुत ईजी होगा, जस्ट आपको रिमाइंड करवाने की जरूरत है जो कि हम करवाने वाले हैं। चलो स्टार्ट करते हैं हमारे न्यूट्रिशन से। तो देखो न्यूट्रिशन के जो मोड होते हैं वो टू टाइप्स ऑफ मोड होते हैं। The first one is autotrophic, second one is heterotrophic.
जब हम बात करते हैं ऑटोट्रॉफिक की तो we know very well कि ऑटोट्रॉफिक है, यानी सारे काम ऑटोमेटिक होने चाहिए। और ऑटोमेटिक सारे काम कब होते हैं? जब कोई भी ऐसा ऑर्गेनिज्म अपने फूड का सिंथेसाइज खुद ही कर लेता है। और हमें ये बहुत अच्छे से पता है कि कौन करते हैं, तो हमारे ग्रीन प्लांट्स। ग्रीन प्लांट्स जो आपको एवरीवेयर नजर आते हैं, सब जगह जहां भी आप नजर घुमाओगे आपको ग्रीन प्लांट्स जरूर नजर आएंगे। तो इनको देख के हमेशा यही सोचा करो बेटा कि ये क्या कर रहे हैं, ये अपना खाना खुद सिंथेसाइज कर रहे हैं, ये ऑटोट्रॉफिक न्यूट्रिशन कर रहे हैं, न्यूट्रिशन ले रहे हैं, यानी हम उनको क्या कहते हैं, ऑटोट्रॉप्स कहते हैं। जो ऑटोट्रॉफिक न्यूट्रिशन करते हैं उनको हम क्या कहते हैं, ऑटोट्रॉप्स कहते हैं। तो जो ग्रीन, ग्रीन प्लांट्स जो हमारे आसपास के अंदर प्रेजेंट है उनको हम क्या कहते हैं, ऑटोट्रॉप्स कहते हैं। उनका मोड ऑफ न्यूट्रिशन क्या है, ऑटोट्रॉफिक न्यूट्रिशन है। अब ये जो ऑटोट्रॉफिक न्यूट्रिशन है इसके अंदर होता क्या है, तो इसके अंदर हम यहाँ आ जाएं, इन प्लांट से पूछ लेते हैं कि भैया आप क्या करते हो, तो इनको जब आप पूछेंगे तो ये कहेंगे कि भाई हम क्या करते हैं, हम सन से लेते हैं सनलाइट को। सन से हमने किसको लिया, हमने सन से लिया सनलाइट को, एंड हमने एटमॉस्फेयर से लिया कार्बन डाइऑक्साइड को। यहाँ नीचे हम सॉइल से ले रहे हैं वाटर एंड मिनरल्स, और इन सबको क्या कर रहे हैं, इन सबको लेकर सिंथेसाइज कर रहे हैं अपने फूड को। और उस फूड को सिंथेसाइज करने की प्रोसेस को हमने एक बहुत ही शॉर्ट इक्वेशन के अंदर लिखा है, और वही शॉर्ट इक्वेशन आपको एनी टाइम याद होनी चाहिए, because जब भी एग्जाम के अंदर पूछा जाता है कि फोटोसिंथेसिस क्या होता है तो सबसे पहले हमें क्या याद आनी चाहिए, ये इक्वेशन याद आनी चाहिए। क्या है इस इक्वेशन के अंदर, CO2 जो इन्होंने एटमॉस्फेयर से ली थी, H2O जो हमने इनको दिया था, साथ ही साथ H2O के साथ क्या आया, मिनरल्स आ गए। देन हमने क्या किया, सन की एनर्जी को यूटिलाइज किया, यानी कि प्लांट बॉडी ने क्या किया है, सनलाइट को लिया है, तो यहाँ आ जाएगा सन की एनर्जी, मतलब कि सनलाइट। अब क्लोरोफिल ऑलरेडी इनके साथ में प्रेजेंट है, तभी तो ये फोटोसिंथेसिस कर पा रहे हैं। इनसे बनेगा क्या, जब इनको सिंथेसाइज किया जाएगा तो इनसे बनेगा C six H twelve O six, that means कि ग्लूकोज बनेगा एंड साथ ही साथ बनेगा ऑक्सीजन। ऑक्सीजन जितनी इनकी बॉडी को रिक्वायर्ड है वो इनकी बॉडी में ही रह जाएगा, और जो रिमेनिंग ऑक्सीजन होगा, जो भी रिमेनिंग ऑक्सीजन है वो सब कहाँ चला जाएगा, एटमॉस्फेयर के अंदर रिलीज कर दिया जाएगा। तभी तो हम ये कहते हैं कि प्लांट बॉडी क्या करती है, कार्बन डाइऑक्साइड को लेती है एंड ऑक्सीजन को रिलीज करती है, but only in the day time. Day time में ही क्यों करेगी, बिकॉज डे टाइम के अंदर ही क्या होता है, फोटोसिंथेसिस होता है। अब इसके अंदर हमने light, light reaction and dark reaction के बारे में पढ़ा था, और हमने ये बहुत अच्छे से डिस्कस कर लिया था कि लाइट रिएक्शन क्या होती है, कहाँ पर होती है। तो हमें इन सारी चीजों को फिर से एक बार रिवाइज करना है। कैसे करना है तो हमारे माइंड में ही कर लेना है, क्योंकि हम ऑलरेडी इन सब के बारे में बहुत अच्छे से पढ़ चुके हैं।
लाइट रिएक्शन जो कब होती है, सनलाइट के ड्यूरेशन में होती है। उसके बाद डार्क रिएक्शन जब फाइनल टच दिया जाता है हमारे ग्लूकोज को, आ, हमारे कार्बोहाइड्रेट को ग्लूकोज में कन्वर्ट होने के लिए, तो उस ड्यूरेशन को हम क्या कहते हैं, डार्क रिएक्शन कहते हैं। जब सनलाइट प्रेजेंट नहीं होगी तो डार्क रिएक्शन हो जाती है, ठीक है। अब होता क्या है, तो जो हमारा क्लोरोप्लास्ट होता है उस क्लोरोप्लास्ट के अंदर क्या होता है, क्लोरोप्लास्ट के अंदर देखो जो क्लोरोप्लास्ट है हमारा, उस क्लोरोप्लास्ट के अंदर इस तरह के स्टैक्स बने होते हैं, स्टैक्स जो कि हम इनको हम क्या कहते हैं, ग्रेना कहते हैं हम इनको, इनको हम क्या कहते हैं, ग्रेना कहते हैं। लाइक जो स्टैक ऑफ कॉइन होता है उसी की तरह ये बने होते हैं स्टैक्स, जिनको हम क्या कहते हैं, ग्रेना कहते हैं। थाइलेकॉइड के स्टैक्स होते हैं ये, इनको हम कहते हैं ग्रेना। एंड इन्हीं के अंदर क्या होती है, हमारी रिएक्शंस जो है वो चलती रहती है। चलो आगे बढ़ते हैं, आते हैं हम हमारे हेटेरोट्रॉफिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन पे। हेटेरोट्रॉफिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन के अंदर सबसे मेन चीज जो हमें पढ़नी है वो है nutrition in human being. Heterotrophic mode of nutrition का मतलब क्या होता है, जो कि अपना खाना खुद सिंथेसाइज नहीं करते हैं, ऐसे ऑर्गेनिज्म जो अपना खाना खुद सिंथेसाइज नहीं करते हैं और किसी और के ऊपर डिपेंडेंट होते हैं। तो we know very well कि only green plants are autotrophs, उसके अलावा जितने भी ऑर्गेनिज्म होते हैं all the organism are heterotrophs, because वो सबके सब किसके ऊपर डिपेंडेंट है, डायरेक्टली और इनडायरेक्टली हमारे प्लांट्स के ऊपर ही डिपेंडेंट होते हैं। तो हेटेरोट्रॉफिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन में हमारे इस चैप्टर के अंदर हम पढ़ेंगे nutrition in amoeba and nutrition in human being. तो सबसे पहले हम पढ़ लेते हैं हमारे अमीबा के बारे में, because it's actually very easy और इसी से आधी चीजें तो हमारी भी क्लियर हो जाएंगी। चलो, तो अमीबा के जो फूड है वो किस तरह से इंटेक किया जाता है, तो अमीबा का जो शेप होता है वो इरेगुलर शेप है, यानी वो अपने शेप को अपनी मर्जी के अकॉर्डिंग चेंज कर सकता है। क्या आपने कभी ट्राई किया अपने हाथों की शेप को चेंज करने का? नहीं किया है ना, और कर भी नहीं सकते भाई, हमारे हाथों का शेप चेंज नहीं होता, इवन हमारी पूरी बॉडी का शेप जो है वो चेंज नहीं होता है। बट यहाँ पर क्या होगा, अमीबा का शेप जो है वो चेंज होता रहता है because ये इरेगुलर है, और इरेगुलर क्यों है, because ये यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म है, हम मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म है, तो हमारी बॉडी हमारे अकॉर्डिंग काम नहीं करती है। तो ये यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म जो है इसके अंदर क्या होता है, इसका शेप चेंज होता रहता है। तो जैसे ही फूड पार्टिकल दिखेगा वैसे ही ये क्या करेंगे, अपने फॉल्स फीट निकालेंगे, यानी कि स्यूडोपोडिया निकाल। देखो फीट लाइक स्ट्रक्चर धीरे धीरे जो निकल रहा है इसको हमने क्या नाम दिया, स्यूडोपोडिया नाम देते हैं, यानी कि फॉल्स फीट। फीट है नहीं लेकिन ये फॉल्स है, झूठे पैर होते हैं इनके। अब इन पैरों से इन्होंने क्या किया, उसको इंटेक कर लिया, फूड को एकदम जो है ट्रैप कर लिया। ट्रैप करने से क्या हुआ, यहाँ पर एक फूड वैक्यूऑल बन गया। यहाँ पे क्या बना, एक वैक्यूऑल बना। जो ये स्पेस है खाली, उसको हमने ये क्या है, वैक्यूऑल है। इस वैक्यूऑल के अंदर क्या होगा, जो भी डाइजेस्टिव एंजाइम्स होंगे वो सारे एंजाइम्स इसकी बॉडी से इस वैक्यूऑल में चले जाएंगे और इस फूड को क्या करेंगे, डाइजेस्ट करेंगे। इस फूड को डाइजेस्ट करने के बाद में क्या होगा, देखो यहाँ पे लिखा भी है कौन सा प्रोसेस है, डाइजेशन का प्रोसेस है। फूड को इनटेक कर लिया, ले लिया, यानी इंजेशन हुआ है, और ये क्या है, डाइजेशन हो रहा है। आफ्टर डाइजेशन जब ये सारे न्यूट्रिएंट्स जो है न्यूट्रिएंट जो है वो बिल्कुल सिंपलर फॉर्म में आ जाएंगे। भाई डाइजेशन का मतलब ही क्या होता है कि कॉम्प्लेक्स सब्सटेंसेस को कॉम्प्लेक्स सब्सटेंसेस को किसमें कन्वर्ट करना है, सिंपलर सब्सटेंसेस में कन्वर्ट करना है। सो, अब जब डाइजेशन का प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा, यानी सारे न्यूट्रिएंट्स को, इवन फूड को कॉम्प्लेक्स सब्सटेंस से सिंपलर सब्सटेंस में कन्वर्ट कर दिया गया है, तो अब क्या होगा, अब होगा एब्जॉर्प्शन, यानी कि फूड को एब्जॉर्ब कर लिया जाएगा। इस बॉडी के अंदर क्या होगा, जो वैक्यूल में पूरे सिंपलर सब्सटेंसेस अभी फैले हुए हैं, वहीं से जहां से डाइजेस्टिव एंजाइम आए थे, जैसे बॉडी से डाइजेस्टिव एंजाइम आए थे, उसी प्रोसेस से यहाँ से यहाँ पे जो न्यूट्रिएंट्स होंगे वो इस बॉडी के थ्रू एब्जॉर्ब कर लिए जाएंगे। तो इस प्रोसेस को क्या कहेंगे हम, एब्जॉर्प्शन कहेंगे। देन हम आएंगे एसिमिलेशन पे। एसिमिलेशन का मतलब होता है कि एब्जॉर्प्शन तो हो चुका है, आफ्टर that उस एब्जॉर्ब किए हुए न्यूट्रिएंट से एनर्जी को बनाना। उस एब्जॉर्ब किए हुए न्यूट्रिएंट से क्या बना रहे हैं अभी हम, एनर्जी डिराइव कर रहे हैं, तो वो एनर्जी अमीबा को मिल जाएगी और जो वेस्ट प्रोडक्ट होगा वो फिर हमारे वैक्यूल के अंदर कलेक्टेड है। ठीक है, अब इस वेस्ट प्रोडक्ट को क्या करना है, अमीबा क्या करेगा, उसको रिलीज कर देगा, बिकॉज इसको जरूरत नहीं है, ये वेस्ट प्रोडक्ट है जो कि इसको रिक्वायर्ड नहीं है, तो रिक्वायर्ड नहीं है तो वो बॉडी से रिमूव कर दिया जाएगा। और इस बॉडी से रिमूवल के प्रोसेस को क्या कहते हैं, इजेशन कहा जाता है। तो there are so many process, continuously process चलता रहता है। फूड को, फूड आया, फूड को इनटेक किया गया, इनटेक करने के बाद देखो क्या हुआ, डाइजेशन हुआ, देन एब्जॉर्प्शन हुआ, then assimilation and then egestion हुआ। फाइन, तो यहाँ हमारा अमीबा का डाइजेशन तो कंप्लीट हो गया, बट अब हमें पढ़ना है ह्यूमन डाइजेस्टिव सिस्टम को। तो ह्यूमन डाइजेस्टिव सिस्टम में बेसिकली होता क्या है, तो यहाँ पर भी क्या होगा, फूड का डाइजेशन होगा, जो स्टार्ट कहाँ से हो जाएगा, माउथ से स्टार्ट हो जाएगा। फूड का डाइजेशन कहाँ से शुरू होता है हमारा, माउथ से स्टार्ट हो जाता है। माउथ के अंदर जो हमारे टीथ होते हैं, जो टीथ है हमारे, टीथ कितने टाइप के होते हैं हमारे, फोर टाइप्स ऑफ टीथ होते हैं। फोर टाइप्स ऑफ टीथ में सबसे पहले आता है हमारा इंसीजर। सबसे पहले क्या आता है हमारे, इंसीजर्स आते हैं। इंसीजर्स के बाद आते हैं हमारे कैनिन्स, एंड कैनिन्स के बाद कैनिन्स के बाद कौन आता है, कैनिन्स के बाद आता है premolars, premolars and then molars. ठीक है, there are four types of teeth जो हमारी हमारे बकल कैविटी के अंदर प्रेजेंट होते हैं। नाउ यहाँ हमारा क्या होगा, फूड का डाइजेशन शुरू हो जाएगा। टीथ क्या करेगा, हमारे फूड को च्यू करने का काम करेगा, उसको ग्राइंड करेगा, और जो आ, हमारी जो टंग है वो टंग क्या करेगी, टंग पूरे के पूरे फूड को फूड के अंदर सलाइवा को मिक्स करने की कोशिश करेगी। Saliva is the liquid part जो कि हमारी हमारे मुंह के अंदर कंटिन्यूअसली रिलीज होता रहता है, जिसको हम लार कहते हैं। वो क्या है, एक तरह का सलाइवा ही तो है, जिसको हम थूक कहते हैं, वो भी एक तरह का क्या है, हमारा सलाइवा है। तो सलाइवा के अंदर क्या होता है, सलाइवा के अंदर होता है सलाइवरी अमाइलेज, सलाइवरी अमाइलेज होता है।
और ये अमाइलेज क्या काम करता है, ये डाइजेशन का प्रोसेस स्टार्ट कर चुका होता है, ये डाइजेशन का प्रोसेस स्टार्ट कर चुका होता है। किसका डाइजेशन होता है यहाँ पर, तो यहाँ पर होता है कार्बोहाइड्रेट का डाइजेशन। यहाँ पर किसका डाइजेशन होगा, कार्बोहाइड्रेट का डाइजेशन होगा और कार्बोहाइड्रेट को सिंपलर सब्सटेंसेस में तोड़ने का प्रोसेस शुरू हो जाएगा। जब हम फूड को च्यू करके इंजेस्ट कर लेते हैं तब क्या होता है, वो जब इंटेक हो चुका है, अब क्या होगा, लास्ट के अंदर हमारे माउथ के अंदर हमें शुगरी पार्ट लगता है, लाइक हमें लगता है थोड़ा मीठा मीठा, हमने कितना भी तीखा खाया हो, खट्टा खाया हो, लास्ट में हमें ऐसे ही लगेगा अच्छा थोड़ा मीठा मीठा सा टेस्ट आ रहा है। तो ये क्यों आता है, because carbohydrate जो है वो स्टार्च के अंदर कन्वर्ट होना स्टार्ट हो चुका है। देन ईसोफेगस के थ्रू, ये जो हमारा ईसोफेगस है इसके थ्रू क्या होगा, पूरा का पूरा फूड कहाँ चलाएगा, स्टमक में चलाया चला जाएगा। It is a J shape structure. जो ये हमारा जे शेप का स्ट्रक्चर आपको नजर आ रहा होगा, ये क्या है हमारा, ये है स्टमक। और इस स्टमक के अंदर क्या होता है, इस स्टमक के अंदर यहाँ पर थ्री जो है डाइजेस्टिव एंजाइम्स जो है वो सेक्रेट होते हैं। हम डाइजेस्टिव एंजाइम तो उनको नहीं कह पाएंगे, लेकिन हाँ डाइजेस्टिव जूसेस हम उनको कह देते हैं। तो सेक्रेट क्या क्या होता है यहाँ पर, यहाँ पर सेक्रेट होता है एचसीएल, और यहाँ पर सेक्रेट होता है एक पेप्सिन एंजाइम, एक पेप्सिन एंजाइम सेक्रेट होता है, और क्या सेक्रेट होता है, और यहाँ पर होता है म्यूकस। ठीक है, ये तीन चीजें जो है हमारे स्टमक के अंदर सेक्रेट होती है। अब बेसिकली होता क्या है, ये जो एचसीएल है ये एसिडिक नेचर बनाने का काम करता है हमारे स्टमक के अंदर, प्लस जो बैक्टीरिया होते हैं उनको मारने का काम करेगा। पेप्सिन क्या करेगा, पेप्सिन एचसीएल की वजह से ही, बिकॉज जब एसिडिक नेचर हो जाएगा स्टमक के अंदर, जब एसिडिक नेचर प्रेजेंट हो चुका है, तब पेप्सिन जो है वो एक्टिवेट हो जाएगा और ये किसका डाइजेशन करेगा, प्रोटीन का डाइजेशन शुरू कर देगा। देन म्यूकस है, ये स्टमक की वॉल पे आ जाएगा और स्टमक को प्रोटेक्ट करेगा एचसीएल से, बिकॉज एचसीएल क्या है, एसिड ही तो है, तो एसिड से हमारे स्टमक को प्रोटेक्ट करने का काम किसका होता है, म्यूकस का होता है। उसके बाद जब वो फूड डाइजेस्ट होने के बाद कहाँ जाएगा, वो फूड डाइजेस्ट होने के बाद जाएगा हमारा स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर। वहीं पर देखो दो चीजें और आती है हमारी, एक आता है लीवर और एक आता है पैंक्रियाज। लीवर क्या देता है, तो लीवर हमको देता है बाइल जूस। लीवर ने क्या दिया है, बाइल जूस दिया है लीवर ने। अब पैंक्रियाज क्या देगा, तो देखो पैंक्रियाज देगा, यहाँ पे क्या होगा, जो पैंक्रियाज है, ये पैंक्रियाज क्या दे रहा है, तो ये देता है हमें pancreatic juice, pancreatic juice provide करता है। ये भी आ, क्या करते हैं, डाइजेशन में हेल्प करते हैं। फाइन, चलो अच्छा, बाइल जूस किसके डाइजेशन में हेल्प करता है, तो फैट के डाइजेशन में हेल्प करता है। आ, एक तरह से बोलते हैं इमल्सिफिकेशन जिसको हम कहते हैं। इमल्सिफिकेशन का मतलब होता है कि फैट को फैटी एसिड एंड ग्लिसरॉल में कन्वर्ट कर देना। उसके बाद हमारा फूड कहाँ जाएगा, स्मॉल इंटेस्टाइन में आ जाएगा। ये जो स्मॉल इंटेस्टाइन है, इसे बोलने में स्मॉल है, अदरवाइज ये स्मॉल नहीं होती, ये बहुत लॉन्ग होती है, अप्रॉक्स सेवन और सेवन पॉइंट फाइव मीटर के अप्रॉक्स होती है। तो ये जो हमारी स्मॉल इंटेस्टाइन है, अब ये स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर क्या होता है, most of the digestion complete होता है। तो जहां हम कहते हैं ना कि हमारे डाइजेशन जो है शुरू कहाँ से हुआ? माउथ से हुआ। खत्म कहाँ होगा? स्मॉल इंटेस्टाइन पे ही हो जाएगा। तो स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर जो रिमेनिंग डाइजेशन है वो कंप्लीट होता है। और बेसिकली अगर मैं आपको बताऊं कि डाइजेशन के प्रोसेस में जो हमारा कार्बोहाइड्रेट है ये किसमें कन्वर्ट होता है, तो कार्बोहाइड्रेट कन्वर्ट होता है ग्लूकोज में। Then protein का अगर हम बोले तो प्रोटीन किसमें डाइजेस्ट कन्वर्ट हो जाएगा, प्रोटीन कन्वर्ट हो जाएगा अमीनो एसिड में, यानी प्रोटीन की स्मॉलेस्ट यूनिट क्या हो गई, एमिनो एसिड हो गई। Then हम अगर हम बात करें हमारे फैट की, तो फैट कन्वर्ट होता है fatty acid, fatty acid and glycerol में। और ये सारा काम करता कौन है, ये सारा काम करने के लिए हमारे पास स्पेशल टाइप ऑफ एंजाइम्स हमारी बॉडी के अंदर होते हैं प्रेजेंट। Then small intestine से हमारा फूड जाएगा ये लार्ज इंटेस्टाइन के अंदर, ये लार्ज इंटेस्टाइन है हमारी। इस लार्ज इंटेस्टाइन के अंदर क्या होगा, ये फूड जो है हमारा चला जाएगा, यहाँ से जाएगा ये सारा फूड यहाँ से गया इधर, ठीक है। लार्ज इंटेस्टाइन के अंदर क्या होता है, ओनली वाटर का एब्जॉर्प्शन किया जाता है। अब इतना एब्जॉर्प्शन होने के बाद जो वेस्ट मटेरियल होगा वो सारा रेक्टम के थ्रू रेक्टम के अंदर आके कलेक्ट हो जाएगा एंड then anus के थ्रू बॉडी से रिमूव कर दिया जाएगा। वन मोर थिंग कि स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर क्या होता है, स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर होता है हेयर लाइक प्रोजेक्शन, जिनको हम कहते हैं विली। हेयर लाइक प्रोजेक्शन होता है जिनको हम क्या कहते हैं, विली कहते हैं। ये हेयर लाइक प्रोजेक्शंस क्या करते हैं, सरफेस एरिया को बढ़ा देते हैं ताकि एब्जॉर्प्शन जो है वो इजीली हो जाए। फाइन, चलो आगे बढ़ते हैं, हमारे नेक्स्ट प्रोसेस पे आते हैं, that is respiration. Next जो हमारा लाइफ प्रोसेस है that is respiration. देखो थोड़ा आपको लग रहा होगा कि बहुत मैम फास्ट चल रहा है, फास्ट चल रहा है, तो बेटा ये आपके लिए है ताकि हम क्विक रिविजन कर सके हमारे एग्जाम से पहले। रेस्पिरेशन, ह्यूमन बीइंग का रेस्पिरेशन कैसे होता है, तो हमारे पास पूरा का पूरा ये रेस्पिरेटरी सिस्टम काम करता है। We know very well कि हमने क्या किया, नाक से हमने सांस ली, हमारी नेजल कैविटी के थ्रू जो है एयर हमारी बॉडी में एंटर कर गई और वहीं से वो रिमूव हो जाती है। तो ब्रीद इन ब्रीद आउट मतलब इनहेलेशन एंड एक्सहेलेशन, ये क्या होता है, ब्रीदिंग होता है। बट अगर हम बात करते हैं हमारे रेस्पिरेशन की, तो सिर्फ ब्रीदिंग रेस्पिरेशन नहीं है, it is different from breathing. Fine, चलो तो पहले हम ये देख लेते हैं कि हमारे बॉडी के अंदर ऑक्सीजन जो है वो जाती कैसे है। तो यहाँ पे क्या होता है, नेजल पैसेज है, नेजल कैविटी से क्या होगा, नेजल कैविटी से हमारा जो एयर है वो चली जाएगी बॉडी के अंदर, बॉडी के अंदर एंटर कर जाएगी। अब यहाँ से एंटर कर गई तो कहाँ गई, यहाँ पे आई ट्रैकिया पे। ट्रैकिया पे जाने से पहले किसके पास आई है, देखो इस वाले ही पाइप से आई, ये विंड पाइप है, विंड पाइप के थ्रू आई है। अब हमें पता है कि फूड पाइप और विंड पाइप जो होता है दोनों के अंदर एक छोटा सा पैसेज जो होता है वो सिमिलर होता है। तो वहां पर एक होता है एपिग्लॉटिस, वहां पर क्या होता है, एपिग्लॉटिस होता है। अब ये जो एपिग्लॉटिस है it is just a flap like structure, इस तरह का फ्लिप लाइक स्ट्रक्चर होता है। और ये जो फ्लिप लाइक स्ट्रक्चर है ये क्या करता है, जब हम खाने को इंटेक करते हैं तो हमारे विंड पाइप को क्लोज कर देगा, और जब हम एयर को लेंगे यानी कि ब्रीदिंग करेंगे तो हमारे वो फूड पाइप को क्लोज कर देगा। दैट इज वाई कहा जाता है कि खाना खाते टाइम पे आपको बोलना नहीं होता है, वरना आपका क्या होगा, खाना फंस जाएगा, बिकॉज एपिग्लॉटिस जो है वो कंफ्यूज हो जाएगा कि भाई हम एयर को इंटेक कर रहे हैं या फूड को इंटेक कर रहे हैं, तो वो फिर अपने हिसाब से काम करेगा तो हमारा खाना वहाँ फंस सकता है। दैट इज वाई बोलते टाइम, खाते टाइम बोलना नहीं चाहिए, बोलते टाइम तो क्या कर सकते हैं, खाते टाइम बिल्कुल नहीं बोलना चाहिए और बिल्कुल चुपचाप करके खाना खाना चाहिए, ठीक है। अब यहाँ से क्या होगा, एयर एंटर होगी, एयर के अंदर जाते ही क्या हो जाएगा, यहाँ पर देखो एक ट्रैकिया है, ट्रैकिया होता है यहाँ पर अगर आप टच करते हो तो आपको लगेगा कि हाँ एक पाइप लाइक स्ट्रक्चर तो है, लेकिन उसके ऊपर रिंग जैसा कुछ है। तो ये ट्रैकिया जो होता है इसके ऊपर रिंग्स बनी होती है, ठीक है। अब इस ट्रैकिया पे रिंग क्यों होती है, तो ट्रैकिया पे रिंग इसलिए होती है ताकि जो ट्रैकिया है वो बिल्कुल ऐसे चिपक नहीं जाए, मतलब कि बिल्कुल ऐसे कहते हैं कोलाइड नहीं हो जाए एक दूसरे से, जो पूरा स्ट्रक्चर है पाइप लाइक जो स्ट्रक्चर है वो पूरा ऐसे पिचक नहीं जाए। क्यों नहीं पिचक, पिचकना चाहिए और ये कैसे नहीं पिचकता है, तो देखो जब हवा अंदर गई तब तक तो पाइप पूरा फुल था, जैसे ही हवा बाहर आएगी एयर जो है आउट हो जाएगी, यानी एक्सहेलेशन होगा, उस टाइम पर ये जो ट्रैकिया है ये पूरा कोलैप्स हो सकता है। ये कोलैप्स हो जाएगा तो क्या होगा, ट्रैकिया पूरा चिपक जाएगा, और जब ये चिपक गया इस तरह से, अगर ये पूरा फोल्ड हो चुका है तो अब सेकंड टाइम एयर इसमें कैसे एंटर होगी, ये तो नुकसान वाली बात होगी। दैट इज वाई ऊपर क्या होता है, रिंग्स होती है। तो ये कार्टिलेजस रिंग्स जो होती है, जो यहाँ पर कार्टिलेजस रिंग्स है, ये क्या करती है, ये इंश्योर करती है कि इस ट्रैकिया को हम कोलैप्स नहीं होने देंगे, इस ट्रैकिया को हम कोलैप्स नहीं होने देंगे, ये पाइप एज इट इज रहेगा हमारा। चले तो ट्रैकिया जब टू पार्ट में डिवाइड होगा तो ये ब्रोंकाइज में डिवाइड हो जाएगा, ये एक और ये सेकंड ब्रोंकाई हो गया। अब ब्रोंकाई जो है वो पूरा लंग्स के अंदर जाके, ऐसा नहीं कि बस लंग्स के अंदर गया फ्री, नहीं, उसके आगे और फर्दर डिवीजन होगा। तो जो फर्दर डिवीजन होता है उसको हम कहते हैं ब्रोंकियोल्स। फर्दर डिवीजन को क्या कहते हैं हम, ब्रोंकियोल्स कहते हैं, ताकि हमारे लंग्स के हर एक कॉर्नर कॉर्नर में क्या हो जाए, हमारी एयर जो है वो पहुंच जाए। अब ये जो ब्रोंकियोल्स है ये जहां पर खत्म होते हैं, जहां पर ये एंड हो रहा है, देखो ये जो लास्ट एंड वाला स्ट्रक्चर होता है उसके ऊपर क्या होता है, उसके ऊपर होता है एयर सैक्स। मतलब कि ये देखो ये क्या है, हमारे ब्रोंकियोल्स है। अब ये ब्रोंकियोल्स आगे आए, यहाँ पे एंड हो रहा है, यहाँ पे ये एंड हो रहा है, यहाँ पर ये एंड हो रहा है, यहाँ पर ये एंड हो रहा है। तो जहां ये एंड हो रहा है तो हमें एक बलून लाइक स्ट्रक्चर लग रहा है। तो ये जो बलून लाइक स्ट्रक्चर्स होते हैं इनको हम कहते हैं एल्वोलाई, एल्वोलाई या फिर एयर सैक्स कह सकते हैं, एल्वोलाई कह सकते हैं या फिर एयर सैक कह सकते हैं। तो ये जो एल्वोलाई या एयर सैक होता है यहीं पर हमारे गैसेस का एक्सचेंज होता है, मतलब ऑक्सीजन का ब्लड स्ट्रीम में जाना और ब्लड स्ट्रीम से कार्बन डाइऑक्साइड का वापस से आ जाना, तो ये इसी एयर सैक के अंदर होता है। बाकी पूरे लंग्स के अंदर ऐसा नहीं है कि ब्रोंकियोल से भी हो जाएगा, ब्रोंकाई से हो जाएगा, नहीं, ओनली कहाँ होगा, एयर सैक के अंदर से होगा। एयर सैक में क्या होता है, तो गैसेस का एक्सचेंज होता है, इसीलिए ये बलून लाइक स्ट्रक्चर है। अब अगर इतना स्ट्रक्चर होता तो इतने से सरफेस मिलती गैसेस के एक्सचेंज के लिए, लेकिन अगर उसको फुला दिया गया है, बलून लाइक स्ट्रक्चर बना दिया है, तो क्या होगा, सरफेस एरिया इंक्रीज हो जाता है for the exchange of gases.
अब इसके नीचे क्या होता है तो देखो, जो ये लंग्स है हमारे, अब ये लंग्स लटक के तो रहेंगे नहीं ना ऐसे, नहीं, इनको रेस्ट के लिए कोई पार्ट चाहिए। भाई आप पूरे दिन खड़े रह सकते हो क्या? नहीं रह सकते। लटक के रह सकते हो? नहीं रह सकते। हमें बैठना भी तो होता है, तो बैठने के लिए कोई स्टैंड चाहिए होता है, कोई टेबल चाहिए, कोई चेयर चाहिए, फ्लोर चाहिए, कुछ तो कुछ तो चाहिए। तो इन लंग्स को भी क्या चाहिए होता है बैठने के लिए? एक टेबल चाहिए। उस टेबल को हम क्या कहते हैं? डायफ्राम कहते हैं। क्या कहते हैं उसे हम? डायफ्राम कहते हैं। डायफ्राम इज अ स्ट्रक्चर जिसके ऊपर दोनों लंग्स जो है वो खड़े हो जाते हैं। और डायफ्राम किस तरह से होता है? बेसिकली होता है यू, डोम लाइक स्ट्रक्चर होता है। बट जैसे ही लंग्स जो है एयर से फुल हो जाएंगे, एयर से फुल होंगे तो उनको स्पेस चाहिए, तो ये डायफ्राम नीचे हो जाएगा, बिल्कुल फ्लैट हो जाएगा। फाइन। पहले ये ऐसे थे जब हमारे लंग्स जो है उसके अंदर कोई भी एयर प्रेजेंट नहीं थी, जैसे ही लंग्स जो है एयर से फुल हो गए तो ये इस तरह से हो जाएंगे। ठीक है, चलो आई होप कि आपको ये चीज क्लियर हो गई है। Now come to the next part. यहाँ पर हम देखेंगे कि गैस का एक्सचेंज तो हो चुका है, अब रेस्पिरेशन क्या होता है। तो रेस्पिरेशन जो होता है, there are two types of respiration. First one is aerobic, first one is aerobic respiration, second one is anaerobic respiration. अब ये एरोबिक को नाम से ही याद रखना है, एरोबिक यानी एयर, एरोबिक मतलब एयर, यानी इसके अंदर क्या होगा, प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन होगी, प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन, ऑक्सीजन की प्रेजेंस में जो रेस्पिरेशन होता है उसे हम कहते हैं एरोबिक रेस्पिरेशन, और जो ऑक्सीजन की एब्सेंस में होता है उसे हम कहते हैं अनएरोबिक रेस्पिरेशन, अनएरोबिक रेस्पिरेशन। अब ह्यूमन बॉडी के अंदर तो ऑक्सीजन अगर नहीं होगा तो रेस्पिरेशन भी नहीं होगा। दैट मीन्स कि ह्यूमन बॉडी में कौन सा रेस्पिरेशन होता है, एरोबिक रेस्पिरेशन होता है। लेकिन अगर हम बात करें हमारे अदर ऑर्गेनिज्म की, जो कि यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म है, उनकी बात करें तो क्या होगा, उनके अंदर होता है anaerobic respiration. Do you know कि हमारी ह्यूमन बॉडी भी अनएरोबिक रेस्पिरेशन करती है। डोंट फॉरगेट, हमने एक्सरसाइज की बात की थी, हमने साइकिल चलाने की बात की थी, तो जब थक जाते हैं तो क्या होता है, हमारी बॉडी जो है वो हाफने लगती है। क्यों हाफती है हमारी बॉडी, क्यों हम जोर जोर से सांस लेने लगते हैं? बिकॉज जब आ, हमारी बॉडी को ज्यादा ऑक्सीजन की जरूरत होती है, भाई जब आप साइकिल चला के आए हो, जिम जाके आए हो, तो उस टाइम पे क्या होता है, ज्यादा एनर्जी की जरूरत होती है, तो हमारी बॉडी ज्यादा ऑक्सीजन लेने की कोशिश करती है, बट वो इतना ऑक्सीजन नहीं ले पाती है कि वो हमें फुलफिल, हमारी एनर्जी की डिमांड को फुलफिल कर सके। दैट इज वाई हमारी जो मसल्स है वो ही रेस्पायर करना शुरू कर देती है, बिकॉज उनको समझ में आ जाता है कि भाई अब लंग्स से अकेले से काम होगा नहीं, तो हम हेल्प कर देते हैं थोड़ी सी। तो अब मसल्स क्या करती है हमारी, वो अनएरोबिक रेस्पिरेशन करती है, और अनएरोबिक रेस्पिरेशन करके क्या बनाती है, लैक्टिक एसिड और एनर्जी बनाती है। दैट इज वाई देखा होगा आपने कि पैरों के अंदर कई बार हमें लगता है कि अच्छा ऐंठन आ गई है, वो पार्ट जो होता है एक पार्ट दर्द करने लगता है, और जैसे ही आप उसको टच करके देखते हो तो हमें लगता है थोड़ा हार्ड हार्ड सा हो गया। और वही पेन जब जब जिम जाके आते हैं पहली बार, शौक शौक में चले तो जाते हैं, एक दिन चलो कर, चले जाएंगे, दो घंटे अच्छे से जिमिंग भी करके आ गए, उसके बाद जो हमारे हाथ पैर दर्द करते हैं, तो वो दर्द क्यों करते हैं? बिकॉज हमारी बॉडी के अंदर क्या हुआ, मसल्स ने एनारोबिक रेस्पिरेशन किया, लैक्टिक एसिड और एनर्जी बना दी, और ये लैक्टिक एसिड क्या करता है, एनर्जी तो यूटिलाइज हो गई, लैक्टिक एसिड जो था वो वहीं उसी पार्ट के अंदर क्या हो गया, कलेक्ट हो गया। जहां कलेक्ट हुआ वहां पेन शुरू हो जाएगा और वहां पर हार्ड लगेगा हमें, और वही पेन आपने नोट किया होगा थ्री फोर डेज में ऑटोमेटिकली सही हो जाता है और वो हार्ड पार्ट भी नॉर्मल हो जाता है। क्यों? क्योंकि वहां पे लैक्टिक एसिड जो है ऑटोमेटिकली डिसॉल्व कर दिया जाता है। ठीक है, चलो अब देखो यहाँ पर रेस्पिरेशन होता है कैसे। सबसे पहले होता है ग्लूकोज, सारे ही ऑर्गेनिज्म के पास में ग्लूकोज होता है। अब ये ग्लूकोज क्या होगा, ग्लूकोज का ग्लाइकोलाइसिस होगा। ग्लूकोज का क्या होगा, ग्लाइकोलाइसिस होगा। ये ग्लाइकोलाइसिस का प्रोसेस होता है साइटोप्लाज्म के अंदर। सेल का स्ट्रक्चर हमने देखा था, तो सेल के स्ट्रक्चर में एक साइटोप्लाज्म नाम की चीज होती है जो एक फ्लूइड पार्ट होता है। उस साइटोप्लाज्म के अंदर क्या होता है, ग्लूकोज को ब्रेक डाउन किया जाता है किसमें, पायरुवेट के अंदर। ग्लूकोज का ब्रेकडाउन किसमें करेंगे, पायरुवेट में करेंगे। और इस प्रोसेस को हम क्या कहते हैं, इस प्रोसेस को हम कहते हैं ग्लाइकोलाइसिस। अब होता क्या है, अगर सपोज प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन है तब तो क्या होगा, माइटोकॉन्ड्रिया काम करेगा। Mitochondria is the power house of our cell. तो माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर CO2 बन जाएगी, वाटर बन जाएगा, एनर्जी बन जाएगी, जब ऑक्सीजन इसके साथ में मिल जाएगा। फाइन, तो ये तो होता है हमारी बॉडी के अंदर, ये होता है ह्यूमन बॉडी के अंदर। चले अब क्या होगा, अब ह्यूमन की जो मसल्स होती है जब वो वर्क करना शुरू करती है तो यहाँ पे ऑक्सीजन तो होता नहीं है जो हमारी मसल्स को मिलेगा, तो क्या बना, लैक्टिक एसिड और एनर्जी बन गई। वही अगर हम बात करते हैं एब्सेंस ऑफ ऑक्सीजन, अगर किसी ऑर्गेनिज्म की बात करें, यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म की, हम यीस्ट की बात कर लेते हैं। यीस्ट के अंदर क्या होता है, एनर्जी बनती है, CO2 बन जाता है, ठीक है। और उसके अलावा क्या बनता है, इथेनॉल बनता है। एक और चीज बनती है जो यहाँ लिखा नहीं है, मैं लिख देती हूँ आपके लिए, इथेनॉल बन जाता है। Ethanol is a kind of alcohol. Alcohol से वो बॉटल याद नहीं करनी है, ये अलग टाइप का अल्कोहल है। फाइन, चलो अब देखो इसको एक चीज और से आपको याद रखना है, कैसे, तो जो हमारे आ, केक होता है, केक तो सबको पसंद होता है, केक बहुत सॉफ्ट सॉफ्ट सा बनता है, बीच के अंदर एकदम जाली जाली सी होती है। क्यों होती है? जब केक का डो बनाया जाता है या उसका बैटर बनाया जाता है तो उसके अंदर डाला जाता है यीस्ट को। अब ये यीस्ट क्या करेगा, यीस्ट जो है वहां शुगर पे काम करता है, नेचुरल शुगर जो होती है उस डो की, उस बैटर की, उस पर वर्क करता है, रेस्पायर करता है, और होता क्या है उसके अंदर बन जाता है इथेनॉल और कार्बन डाइऑक्साइड बनती है। जब उस बैटर को बेक किया जाता है तो क्या होगा, ये जो CO2 ये रिलीज होने की कोशिश करती है और उस कोशिश में क्या होता है, पूरा का पूरा जो डो या बैटर है हमारा वो ऊपर की तरफ आ जाता है, वो फूल जाता है, तो वो इसी वजह से होता है, ठीक है। यानी उसके अंदर क्या हो रहा था, अनएरोबिक रेस्पिरेशन हो रहा था। सो आई होप कि आपको न्यूट्रिशन एंड रेस्पिरेशन अब क्लियर हो गया होगा। तो अब हम आते हैं हमारे नेक्स्ट पॉइंट पे, दैट इज ट्रांसपोर्टेशन. अब ये ट्रांसपोर्टेशन क्या है, तो ट्रांसपोर्टेशन का मतलब है कि हमारी बॉडी के अंदर जो भी चीजें ट्रांसफर होती है, एक जगह से दूसरी जगह पे जाएगी, तो कैसे हो रही है। अब कैसे हो रही है मतलब, तो हमारी बॉडी के अंदर काम करता है ब्लड, जो क्या करता है, सारी चीजों के ट्रांसपोर्टेशन में हेल्प करता है, चाहे वो ऑक्सीजन का हो, चाहे हमारे न्यूट्रिएंट्स का हो, चाहे किसी और चीज का हो, चाहे वेस्ट मटेरियल का ही क्यों नहीं हो, ठीक है। अब इस ब्लड के अंदर क्या होता है, तो देखो ब्लड के अंदर होती है, एक होती है हमारी आरबीसी, that is red blood cells. इसको रेड कलर किसने दिया? हीमोग्लोबिन ने दिया। इसको रेड कलर कौन देता है? हीमोग्लोबिन देता है। Haemoglobin is a red colour का पिगमेंट होता है ये, हीमोग्लोबिन। चलो, हीमोग्लोबिन जो होता है वो एक रेड कलर का पिगमेंट होता है। अब ये जो रेड कलर का पिगमेंट है, ये रेड कलर का पिगमेंट क्या करता है? इस अपने ऊपर ऑक्सीजन को लेकर जाता है, यानी ये क्या है? ऑक्सीजन का कैरियर है। लेकिन इसकी बनती है सिर्फ ऑक्सीजन के साथ में, कार्बन डाइऑक्साइड के साथ नहीं बनती है। ऐसा नहीं है कि ऑक्सीजन को जो था कहीं पे उतारा किसी सेल में, कार्बन डाइऑक्साइड को ले लिया, नहीं, कार्बन डाइऑक्साइड हमेशा डिसॉल्व फॉर्म में आएगी, ठीक है। इसके अलावा इसके अंदर होती है W B C, that is our soldiers, जो हमारी बॉडी के सोल्जर्स है, जो हमारे इम्यून सिस्टम को बढ़ाते हैं। देन हम आते हैं प्लेटलेट्स पे। प्लेटलेट्स क्या करती है? तो ये हमारे ब्लड की क्लॉटिंग बनाने का काम करती है। जो चोट लगती है तो जो ब्लैक कलर की लेयर बनती है, that is because of platelets, because वो क्लॉटिंग है। उसके अलावा एक चीज और होती है plasma, it is a liquid part of blood, ये ट्रांसपेरेंट होता है। ये रेड कलर किसकी वजह से आया? आरबीसी के अंदर जो हीमोग्लोबिन है उसकी वजह से आया। अदरवाइज प्लाज्मा क्या होता है? बिल्कुल ट्रांसपेरेंट होता है, ठीक है। चलो अब आ जाते हैं हमारे हार्ट पे। कितना क्यूट सा हार्ट है हमारा। हम हमारे रेड कलर के हार्ट को देख ले। चलो एक बार एक काम करते हैं, हम रेड कलर का हार्ट बना लेते हैं हमारे लिए। क्यों? क्योंकि हमारे लिए तो हार्ट वही होता है, बिल्कुल एक ही तो दिल है हमारे पास में। चलो अब इस काम करो, इस एक हार्ट की बात कर ले। अब ये जो हार्ट है इसके फंक्शन की बात कर लेते हैं। तो अब इससे तो हम फंक्शन समझ नहीं सकते, ठीक है। तो अभी ये काम करें, टेंथ स्टैंडर्ड के हमारे बोर्ड है तो इस वाले हार्ट को तो गोली मारे, यानी साइड में रख देते हैं, हमारे इस वाले हार्ट पे आ जाते हैं, ठीक है। इसकी प्रोसेस देख लेते हैं। इस वाले हार्ट के अंदर क्या होता है, ये वाला जो हार्ट है हमारा, ये पूरे दिन ना ऐसे पंप करता रहता है, बिल्कुल कभी ऐसे हो जाए कॉन्ट्रैक्ट होगा, फिर एक्सपेंड होगा, फिर कॉन्ट्रैक्ट होगा, फिर एक्सपेंड होगा। क्यों? क्योंकि ये ब्लड को प्योर करने का काम करता है। कैसे करेगा? तो देखो पूरी बॉडी में से जो हमारा ब्लड है वो कहाँ जाएगा? सबसे पहले वो जाएगा इस सुपीरियर वेना केवा के थ्रू जाएगा राइट एट्रियम के अंदर। सुपीरियर वेना केवा के थ्रू कहाँ चला गया? राइट एट्रियम में चला गया। इस राइट एट्रियम से ये जो ट्राइकस्पिड वॉल्व है, राइट एट्रियम के अंदर कौन सा वॉल्व होता है? ट्राइकस्पिड वॉल्व होता है। देखो ये चीज याद रखनी है। राइट साइड में कौन सा वॉल्व होगा? ट्राइकस्पिड। लेफ्ट साइड में कौन सा वॉल्व होगा? माइट्रल वॉल्व होगा, या फिर हम बोल सकते हैं बाइकस्पिड वॉल्व होगा, ठीक है। वॉल्व क्या करते हैं? तो डायरेक्शन को कहते ना मेंटेन करने का काम करते हैं कि जो ब्लड फ्लो है उसकी डायरेक्शन को मेंटेन करेंगे, उस ब्लड को पीछे वापस नहीं आने देंगे, जहां चला गया वहां चला गया। तो ये वॉल्व बहुत जरूरी है। तो सुपीरियर वेना केवा के थ्रू देखो क्या हुआ, ब्लड कहाँ आया? राइट एट्रियम में आया। अब राइट एट्रियम से क्या होगा, ये ब्लड कहाँ चला जाएगा? राइट वेंट्रिकल में चला जाएगा, ठीक है। राइट वेंट्रिकल में गया ब्लड, राइट वेंट्रिकल से कहाँ जाएगा? तो पल्मोनरी आर्टरी, पल्मोनरी आर्टरी के थ्रू ये ब्लड चला जाएगा कहाँ पर? लंग्स पर। देखो ये काम करते हैं, यहाँ पर लिख देते ताकि आपको याद रहे। सबसे पहले हमारा ब्लड कहाँ आया? राइट एट्रियम में आया। ये फ्लो आपको बिल्कुल याद रखना है, अगर ये याद नहीं होगा तो फिर हम एग्जाम में क्या करेंगे बच्चा, तो ये तो हार्ट का तो हमें प्रोसेस याद रखना पड़ेगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये तो। राइट एट्रियम से हमारा ब्लड कहाँ जाता है? राइट वेंट्रिकल में जाता है। और इन दोनों के बीच में कौन सा वॉल्व लगा होता है? तो इन दोनों के बीच में वॉल्व होता है कौन सा? ट्राइकस्पिड वॉल्व होता है। कौन सा होता है? ट्राइकस्पिड वॉल्व होता है। और आप याद कैसे रखेंगे? ट्राई, टी आर आई, तो आर आई आया इसमें, तो ये आर आई से आपको राइट याद रखना है। फाइन, चलो राइट वेंट्रिकल में गया ब्लड, इसके बाद ये ब्लड हमारा चला जाएगा पल्मोनरी आर्टरी, पल्मोनरी आर्टरी में जाएगा। इट इज ओनली आर्टरी जो हमारे इम्प्योर ब्लड को लेकर जा रही है, अदरवाइज हमारी बॉडी की जितनी भी आर्टरीज होती है वो सारी प्योर ब्लड को लेकर जाती है, इसीलिए उनकी जो वॉल भी होती है ना वो थिक होती है थोड़ी सी, ठीक है। चलो अब पल्मोनरी आर्टरी के थ्रू ये ब्लड कहाँ गया? ये ब्लड गया हमारा लंग्स के अंदर। लंग्स के अंदर क्यों गया है? अब बेचारा इम्प्योर ब्लड है ना, तो ये प्योर होने के लिए गया है, ठीक है। लंग्स में जाएगा, लंग्स में क्या होगा? गैसेस का एक्सचेंज हो जाएगा, ऑक्सीजन को ये ले लेगा और कार्बन डाइऑक्साइड को दे देगा। अब यहाँ से लंग्स से क्या होगा? पल्मोनरी वीन के थ्रू, लंग्स से पल्मोनरी वीन के थ्रू जो है ब्लड वापस कहाँ आ जाएगा? हमारे हार्ट में। हमारे हार्ट में भी कहाँ आएगा? लेफ्ट एट्रियम में आएगा। देखो पल्मोनरी आर्टरी से कहाँ गया? लंग्स में गया। अब क्या होगा? पल्मोनरी ये जो वीन है, ये जो पल्मोनरी वीन है, इसके थ्रू ब्लड आया, कहाँ आया? लेफ्ट एट्रियम के अंदर आया, ठीक है। तो यहाँ से ब्लड कहाँ आया है? लेफ्ट एट्रियम में आया है। और इस लेफ्ट एट्रियम से ब्लड जाएगा कहाँ पर? लेफ्ट वेंट्रिकल में। लेफ्ट वेंट्रिकल में गया है ब्लड, ये देखो ये लेफ्ट वेंट्रिकल में चला गया। और इस लेफ्ट वेंट्रिकल के बाद में क्या होगा? आयोटा के थ्रू, ये जो हमारा आयोटा नजर आ रहा है, इस आयोटा के थ्रू क्या होगा? इस आयोटा के थ्रू ब्लड कहाँ चला जाएगा? पूरे के पूरे बॉडी पार्ट्स में चला जाएगा। जो हमारे बॉडी पार्ट्स हैं उनके अंदर चला जाएगा प्योर ब्लड, ठीक है। आयोटा के थ्रू कहाँ गया? पूरे बॉडी पार्ट में हमारा ये ब्लड चला गया। जब ये पूरा ब्लड फिर से इम्प्योर हो जाएगा, जब ये ऑक्सीजन को दे देगा, कार्बन डाइऑक्साइड को ले लेगा, तो क्या होगा? फिर से ये सुपीरियर वेना केवा के थ्रू कहाँ आ जाएगा? राइट एट्रियम के अंदर आ जाएगा, ठीक है। तो ये प्रोसेस आई होप कि आपको क्लियर हो गई होगी। डू you know कि हमारे इस सर्कुलेशन सिस्टम को हम कहते हैं पूरा ब्लड डबल सर्कुलेटरी सिस्टम। इस सर्कुलेटरी सिस्टम को क्या कहा जाता है? डबल सर्कुलेटरी सिस्टम कहा जाता है, बिकॉज हमारे हार्ट के अंदर टू टाइम आता है ब्लड। हमारे हार्ट के अंदर ब्लड जो है वो दो बार आता है। कैसे आता है देखो, अभी हमने क्या कहा, पहले ये ब्लड कहाँ आया? पूरी बॉडी में से जो इम्प्योर ब्लड था वो सारा right atrium right ventricle, first time आया हार्ट में। अब यहाँ से ये निकलेगा सुपीरियर वेना, ये पल्मोनरी आर्टरी के थ्रू। पल्मोनरी आर्टरी के थ्रू देखो कहाँ गया ब्लड, लंग्स तक गया। अब इस लंग्स से प्योर होने के बाद फिर कहाँ आ जाएगा? पल्मोनरी वीन के थ्रू ये आएगा लेफ्ट एट्रियम और लेफ्ट वेंट्रिकल। डबल टाइम आ गया, पहले यहाँ आया था, यहाँ से निकल गया, वापस आया हार्ट के अंदर, तो ये डबल टाइम आया। यानी हमारे ब्लड सर्कुलेटरी सिस्टम को हम क्या कहते हैं? डबल सर्कुलेटरी सिस्टम कहते हैं। वाई? बिकॉज हार्ट के अंदर हमारा ब्लड दो बार आता है। यहाँ से फिर ये आयोटा के थ्रू निकलेगा, पूरी बॉडी में आएगा। यहाँ पे क्या होगा, फिर ये कैपिलरीज है, आर्टरीज के थ्रू पूरी बॉडी में ब्लड फैल गया। कैपिलरीज थी वो हर टिश्यू पे जाके आराम से उसको देके आ गई सब जगह। सारी कैपिलरीज फिर ज्वाइन होके क्या बना देगी? वीन बना देगी।
ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट पॉइंट पे आते हैं, that is transportation in plants. अब ह्यूमन बीइंग का पढ़ रहे हो तो प्लांट तो बहुत जरूरी है। प्लांट्स में ट्रांसपोर्टेशन कैसे होता है? तो जाइलम जो है, जाइलम के थ्रू किसका ट्रांसपोर्टेशन होगा? जल का। याद कराया था, जाइलम जल से याद करवाया था, यानी वाटर एंड मिनरल्स का ट्रांसपोर्टेशन होगा। और ये ओनली वन वे ट्रांसपोर्टेशन है, सिर्फ और सिर्फ अप साइड में जाएगा, सारा का सारा पानी और मिनरल जो है वो ऊपर की तरफ जा रहा है जाइलम के थ्रू। फ्लोएम के थ्रू क्या होगा? तो फ्लोएम के थ्रू हमारे फूड का ट्रांसपोर्टेशन होगा, जो फूड लीव्स के अंदर बना है उसको पूरे में फैला के आना, वापस सारे बॉडी पार्ट्स में देकर आना। कौन करेगा? फ्लोएम करेगा। फ्लोएम का जो है वो टू वे फ्लो होता है, फ्लोएम का टू वे फ्लो होता है, देखो ये ऊपर भी जा रहा है और ये नीचे भी आ रहा है। अब इनके कुछ पार्ट्स होते हैं, जाइलम और फ्लोएम के कुछ पार्ट्स होते हैं। तो जाइलम के अंदर क्या होता है? जाइलम पैरेन्काइमा होता है, जाइलम वेसल होता है, ट्रेकीड्स होता है और जाइलम फाइबर होता है। लेकिन आपको एक चीज जो याद रखनी है वो ये है कि ये जो सारे सेल्स होते हैं they are dead. Only xylem parenchyma जो होता है वो एक ऐसा सेल है जो कि लिविंग सेल होता है, बाकी सारे कैसे होते हैं? डेड सेल्स होते हैं। एंड यहाँ आ जाओ, ये क्या है? ये हमारा है फ्लोएम। अब इस फ्लोएम के अंदर देखो क्या होता है, सीव पोर होता है, कंपेनियन सेल होता है, फ्लोएम पैरेन्काइमा होता है, सीव ट्यूब एलिमेंट्स होते हैं। उसके अलावा एक और चीज होती है फ्लोएम फाइबर। बेसिकली जो सीव पोर, सीव ट्यूब है ना, इनको हम सीव ट्यूब ही कहते हैं। कंपेनियन सेल, फ्लोएम पैरेन्काइमा, और एक और होता है that is phloem fibre. Phloem fibre, इसके अंदर क्या होता है कि जो ये सीव ट्यूब है, कंपेनियन सेल है और ये जो फ्लोएम पैरेन्काइमा है, they all are living, they all are living cells. बस ओनली जो फ्लोएम फाइबर है ये क्या होता है? डेड सेल होता है। फ्लोएम फाइबर क्या होता है? डेड सेल होता है। ठीक है, फ्लोएम फाइबर जो है वो डेड सेल है। यहाँ भी देखो फाइबर जो था डेड सेल था, वहां भी फाइबर डेड है। पैरेन्काइमा जो है वो लिविंग है, तो इसमें भी पैरेन्काइमा लिविंग है, उसमें भी पैरेन्काइमा लिविंग है। ठीक है, और ये याद भी रखना है, ऐसा नहीं कि इनको याद नहीं रखना है। नेक्स्ट हम आ जाते हैं हमारे एक्सक्रीशन पे। एक्सक्रीशन क्या होता है? तो बॉडी में से वेस्ट प्रोडक्ट को रिमूव करना। कौन करता है? तो हमारी किडनीज के बारे में तो हमने सुना ही है, राजमा की तरह दिखती है, किडनी बीन्स होती है। ठीक है, किडनी बीन्स के शेप होता है इनका, किडनीज का। देयर आर टू किडनीज, दोनों के अंदर क्या होगा? ब्लड आएगा और उस ब्लड में से क्या होगा? वेस्ट प्रोडक्ट को ले लिया जाएगा, यूरिन का फॉर्मेशन कर दिया जाएगा। किडनी के अंदर क्या होगा? यूरिन फॉर्मेशन होगा। अब जब यूरिन का फॉर्मेशन हो चुका है, इसके अंदर क्या है? सबसे ज्यादा सारा वेस्ट प्रोडक्ट ही है, अमोनिया ज्यादा इसके अंदर। तो जितना भी वेस्ट प्रोडक्ट था सब किसमें आया? किडनी में। किडनी ने क्या किया? यूरिन का फॉर्मेशन किया और इस यूरिन के फॉर्मेशन के बाद में जब यूरिन पूरा बन चुका है तो ये यूरेटर के थ्रू, यानी ये जो यूरेटर्स है इनके थ्रू कहाँ आ जाएगा? ब्लैडर में आ जाएगा, यूरिनरी ब्लैडर में आएगा। किसके थ्रू आया? देखो यूरेटर के थ्रू किसमें आ गया? यूरिनरी ब्लैडर में आया, यूरिनरी ब्लैडर में आ गया और इस यूरिनरी ब्लैडर से कहाँ चला जाएगा? यूरेथ्रा में चला जाएगा, यूरेथ्रा के थ्रू बाहर आ जाएगा। इसको हम थोड़ा साइड ले लेते हैं ताकि आपको विजिबल हो जाए। देखो चलो, यूरेथ्रा के थ्रू बाहर आ जाएगा। पहले कहाँ आया था? किडनी में। किडनी के अंदर क्या हुआ? यूरिन का फॉर्मेशन हुआ। यूरिन फॉर्मेशन के बाद में यूरेटर के थ्रू, जो दो पाइप आपको नजर आ रहे हैं, यूरेटर के थ्रू कहाँ आ गया? ब्लैडर में। यूरिनरी ब्लैडर में, अ, यूरिन जो है स्टोर होता है एक सर्टेन लिमिट ऑफ टाइम तक। उसके बाद स्फिंक्टर नाम का एक इसमें भी flap like flip like structure होता है, ढक्कन जिसको हम कह सकते हैं। तो वो जो स्फिंक्टर है वो ओपन हो जाता है जब ये पूरा फिल हो जाएगा तो ये स्फिंक्टर ओपन हो जाएगा और यूरेथ्रा के थ्रू जो है वो बॉडी में से यूरिन को पास कर दिया जाएगा, यानी उसको रिमूव कर दिया जाएगा। ठीक है, अब किडनी के अंदर जो है नेफ्रॉन्स होते हैं। किडनी के अंदर अगर हम देखें तो क्या होता है? नेफ्रॉन्स होते हैं। देखो किडनी के अंदर क्या होता है? नेफ्रॉन्स होते हैं। नेफ्रॉन्स मतलब बहुत सारे सेल्स होते हैं जो यूरिन फॉर्मेशन में हेल्प करते हैं। तो ये हमारे नेफ्रॉन का स्ट्रक्चर है। तो इस नेफ्रॉन के स्ट्रक्चर में सबसे पहली चीज क्या है? तो ये बोमेन्स कैप्सूल होता है, जो ये मून लाइक स्ट्रक्चर है बोमेन्स कैप्सूल। इस बोमेन कैप्सूल के अंदर क्या होता है? ग्लोमेरुलस नाम की बहुत सारी, अ, ब्लड वेसल्स आती है। तो ये जो ग्लोमेरुलस बन रहा है पूरा का पूरा, इसके अंदर क्या है? सारी ब्लड वेसल्स कंटिन्यूअस है। अब इन ब्लड वेसल्स के अंदर क्या है? अभी ब्लड है, जिसके अंदर से वेस्ट प्रोडक्ट को रिमूव करना है। तो यहाँ से वेस्ट प्रोडक्ट को ले लिया जाएगा एंड then इस पीसीटी के थ्रू, प्रॉक्सिमल कॉन्वोल्यूटेड ट्यूबुल्स के थ्रू यहाँ से आगे जाएगा वो हमारा जो वेस्ट प्रोडक्ट है वो। उसके बाद यहाँ नीचे आएगा लूप ऑफ हेनले में, लूप ऑफ हेनले से कहाँ जाएगा? डीसीटी में जाएगा, यानी डिस्टल कॉन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल। और उसके बाद ये हमारी है कलेक्टिंग ट्यूब्यूल, उसके अंदर सारा का सारा जो यूरिन है वो कलेक्ट हो जाएगा। इस कंटिन्यूअस पूरे प्रोसेस के अंदर जो हमारा ब्लड है उसके अंदर दो या तीन बार, अ, कहते हैं डिफ्यूजन होता है या फिर ऑस्मोसिस होता है। क्यों होता है? Because blood से सारा का सारा वेस्ट प्रोडक्ट कहाँ जाएगा? बोमेन्स कैप्सूल में जाएगा। अब आगे जाने के बाद थोड़ा सा क्या होता है, फिर से एक बार एब्जॉर्प्शन किया जाता है कि ब्लड को कुछ ऐसी चीजें जो वेस्ट के नाम पे हमने बोमेन्स कैप्सूल में दे दी थी, लेकिन ब्लड को लगा कि नहीं वो इंपॉर्टेंट है, तो वो उसको फिर से लेगा, फिर चेक करेगा, फिर चेक करने के बाद क्या करेगा, जो वेस्ट मटेरियल होगा फिर ये लूप ऑफ हेनले के अंदर उसमें डाल दिया जाएगा एंड साथ में साथ लास्ट के अंदर क्या होगा, ये कलेक्टिंग ट्यूब के अंदर इकट्ठा हो जाएगा। और कलेक्टिंग ट्यूब में जब सारा वेस्ट मटेरियल इकट्ठा हो जाएगा तो वहां पर उसका यूरिन का फॉर्मेशन कर दिया जाएगा। तो इस नेफ्रॉन के स्ट्रक्चर को याद रखना है। नेफ्रॉन क्या होता है? तो नेफ्रॉन से ही तो बनके हमारी किडनी बनी है, नेफ्रॉन के अंदर ही तो ये सारे के सारे सेल्स होते हैं जो ब्लड में से वेस्ट प्रोडक्ट को लेते हैं। Then हमको पढ़ना है हमारे आर्टिफिशियल किडनी के बारे में। बाई चांस कोई एक्स पर्सन है जिसकी किडनी खराब हो चुकी है, तो अब क्या होगा? क्या वो मर जाएगा? नहीं मरेगा। क्यों नहीं मरेगा? Because हमारे पास में आर्टिफिशियल नाम की, आर्टिफिशियल किडनी के नाम से भी काम होता है, जिसको हम कहते हैं हीमोडायलिसिस। इसको हम क्या कहते हैं? हीमोडायलिसिस कहते हैं। और ये जो हीमोडायलिसिस है इसके अंदर क्या होता है, तो, अ, जो हमारा ब्लड है, बॉडी, इस पर्सन का बॉडी का ब्लड है, जो कि इस पर्सन की किडनी खराब हो चुकी है, दोनों किडनी खराब हो चुकी है, तो इसका ब्लड क्या होगा, पूरा का पूरा ब्लड यहाँ से बाहर आएगा, जो यूरिनेटेड ब्लड है जिसके अंदर अभी यूरिन प्रेजेंट है, सारा वेस्ट मटेरियल प्रेजेंट है। तो यहाँ से बाहर आएगा और इसके अंदर जाएगा। ये जो स्ट्रक्चर है ये इस तरह से बनाया जाता है, जो कि हमारा जिस तरह से हमारा नेफ्रॉन काम करता है कि एब्जॉर्प्शन होगा, फिर वापस से ब्लड एब्जॉर्ब करेगा, फिर वो ट्यूब एब्जॉर्ब करेगी, तो उस तरह का जो स्ट्रक्चर है वो इसके अंदर बनाया जाता है। ये परमी-, सेमी परमीबल मेम्ब्रेन होती है, ये इसके अंदर जो लगी है, ठीक है। ये जो स्ट्रक्चर्स लगे हैं ये सारी मेम्ब्रेन कैसी सेमी परमीबल मेम्ब्रेन है, जिसके अंदर से सिर्फ वेस्ट प्रोडक्ट को ले लिया जाएगा। अब इस बेसिकली इस कंटेनर के अंदर है क्या, तो यहाँ पर ये डायलिसिस वाला सोल्यूशन है। ये क्या है, डायलिसिस सोल्यूशन है जो इसके अंदर घूम रहा है। ट्यूब्स में क्या घूम रहा है, जो ब्लड आया था यहाँ से। अब इन ट्यूब्स में से जो भी वेस्ट मटेरियल होगा सारा का सारा फिर बाहर आएगा, तो बाहर कहाँ जाएगा, इस सोल्यूशन के अंदर चला जाएगा। जो ये डायलिसिस सोल्यूशन है इसके अंदर सारा वेस्ट मटेरियल चला जाएगा। अब ये जो वेस्ट मटेरियल वाला सोल्यूशन हो चुका है, तो ये सोल्यूशन फिर से कहाँ आएगा, दूसरे कंटेनर में ले लिया जाएगा। यानी कि अब ये क्या है, ये यूरिया बन चुका है। ये क्या है, यूरिन होगा, जिसके अंदर क्या है, यूरिया है या फिर एक्स्ट्रा सॉल्ट है, अमोनिया है, सब कुछ है, ठीक है। और जो प्योर ब्लड होगा वो यहाँ से फिर बॉडी के अंदर डाल दिया जाएगा, बॉडी के अंदर फिर ट्रांसफर कर दिया जाएगा, ठीक है। चलो नेक्स्ट हम आते हैं हमारे लास्ट टॉपिक पे, that is excretion in plants. Plant के अंदर एक्सक्रीशन कैसे होता है, तो देखो प्लांट बॉडी भी तो लिविंग है, उसके अंदर भी तो बहुत सारे, अ, ऐसे वेस्ट मटेरियल होते होंगे। तो इनकी बॉडी में हमने सुना है कि क्या होता है, ट्रांसपिरेशन होता है। ट्रांसपिरेशन होता है यानी क्या होता है, ट्रांसपिरेशन मतलब क्या हुआ, ट्रांसपिरेशन का मतलब है कि इनकी बॉडी से जो एक्स्ट्रा वाटर है उसका फ्लो हो जाएगा बाहर की साइड में। क्यों होगा, जैसे हमारी बॉडी में से डिहाइड्रेशन होता है, सनलाइट क्या करती है, हम, अ, सन जो है वो क्या करता है, हमारी बॉडी में से जितना भी वाटर होता है उसको, अ, इवेपोरेट करके उड़ा देता है, तो उसको हम क्या कहते हैं, डिहाइड्रेशन हो गया हमारी बॉडी में। तो वैसे ही प्लांट बॉडी में भी क्या होता है कि जो, अ, प्लांट बॉडी के अंदर जो वाटर है वो इवेपोरेशन के थ्रू बाहर आ जाता है, सनलाइट उसको ले लेती है, तो ये क्या होता है, ट्रांसपिरेशन होता है। उसके अलावा आपने देखा होगा कि रात के टाइम पे, सर्दियों की जो रात होती है वहां पर देखा होगा कि सुबह अगर देखोगे तो पत्तियों के ऊपर पानी जमा हो जाता है, वो क्या है, वो ओस है। वो किसकी वजह से आई, वो भी इसी प्रोसेस की वजह से। अगर उसके अलावा देखें तो हमारे जो गोंद मिलता है हमको, जो कि हमारा क्या होता है, गोंद होता है, रेजिन हो गया, गोंद हो गया, जो भी चीज है, ये सारी चीजें कहाँ से मिलती है, तो ये बो-, प्लांट बॉडी के लिए क्या है, वेस्ट प्रोडक्ट है। तो प्लांट बॉडी क्या करेगी, अपने स्टेम के थ्रू उसको बाहर रिमूव कर देगी। जब उसने उसको बाहर रिमूव किया है तो वो क्या होगा, वो वहां पर चिपक जाएगा, जो बहुत चिपचिपा सब्सटेंस होता है, जो गोंद होता है, वो उनके स्टैम्प पे चिपक जाएगा, उसी को हम निकाल के क्या करते हैं, हमारे लिए गोंद के लड्डू बना देते हैं, ठीक है। उसके अलावा आपने देखा होगा कुछ पौधे ऐसे होते हैं जिसके अंदर हमें लगता है कि अरे वाह दूध निकल रहा है, तो वो दूध नहीं होता है, वो इनका वेस्ट प्रोडक्ट है जो इनको नहीं चाहिए। अ, बो-, प्लांट बॉडी और क्या कर सकती है, तो जो डेड पार्ट्स होते हैं, जो प्लांट बॉडी के डेड पार्ट्स होते हैं, उस वो डेड पार्ट जो कि गिर जाते हैं, जैसे कई बार होता है सूखी पत्तियां गिर जाती है, कई बार होता है कि फ्रूट जो होता है वो अच्छे से जब ज्यादा ही पक जाता है तो वो ऑटोमेटिकली प्लांट से रिमूव हो जाता है। तो ये सब क्या है, प्लांट के लिए वेस्ट प्रोडक्ट्स है, तो प्लांट बॉडी ने रिमूव किए। तो जो प्रोडक्ट प्लांट बॉडी रिमूव कर रही है उस प्रोडक्ट के अंदर क्या होता है, बहुत सारे वैक्यूल्स जो होते हैं उनके अंदर फूड को इकट्ठा कर दिया जाता है। अ, फूड मतलब जो एक्स्ट्रा वेस्ट मटेरियल होता है उसको वहां पे इकट्ठा कर दिया जाएगा और उसको बाद में रिमूव कर दिया जाएगा।
तो प्लांट बॉडी के जितने भी डेड पार्ट्स होते हैं जो कि प्लांट बॉडी से रिमूव होने वाले हैं, वो सब क्या होता है, उनके अंदर जो वैक्यूल्स होते हैं उसमें वेस्ट प्रोडक्ट को इकट्ठा करते हैं, जैसे हमारे घर के डस्टबिन होते हैं वैसे उनके अंदर सारा वेस्ट प्रोडक्ट इकट्ठा हो जाएगा। एंड लास्ट के अंदर जब वो डेड पार्ट बॉडी से रिमूव होगा तो साथ ही साथ क्या होगा, उन वैक्यूल्स के अंदर जो वेस्ट प्रोडक्ट है वो भी रिमूव हो जाएगा। तो इस तरह से प्लांट बॉडी क्या करती है, एक्सक्रीशन करती है। तो इनकी बॉडी के अंदर और कोई सिस्टम तो है नहीं, इसलिए ये इस टाइप से करती है। चैप्टर पूरा पढ़ने के बाद में अब हमारे माइंड में जो चीजें आती है वो ये कि यार कौन से क्वेश्चन पढ़े, कौन सा क्वेश्चन कहाँ से आ सकता है, किस क्वेश्चन को हम इंपॉर्टेंस दें और किस क्वेश्चन को ना दें। तो आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ Important Questions की सीरीज को। मतलब एवरी चैप्टर के हम Important Questions करेंगे सो that कि आपको क्वेश्चंस में कोई भी प्रॉब्लम ना हो और आपको आइडिया हो जाए कि किस टाइप के क्वेश्चंस आपके एग्जाम में आ सकते हैं। So I Lavina Kumawat welcoming you all at Scoreshala. आज हम स्टार्ट करेंगे लाइफ प्रोसेस के क्वेश्चन से। सो लाइफ प्रोसेस चैप्टर एक ऐसा चैप्टर है जो हमें लगता है कि यार इतना कॉम्प्लिकेटेड चैप्टर है ये, इसमें ये भी पढ़ो वो भी पढ़ो, ह्यूमन बींग्स के अंदर कितनी सारी चीजें हैं, तो उन चीजों को थोड़ा सा आसान बना देते हैं आपके लिए क्वेश्चंस की फॉर्म में। So the first question is, what would be the consequences of deficiency of hemoglobin in your body? हमारी बॉडी के अंदर या कोई भी एक, एक, एक्स पर्सन है जिसकी बॉडी के अंदर अगर हीमोग्लोबिन की डेफिशिएंसी हो जाती है तो क्या होगा? नाउ देखो, हमने बहुत सारी डिजीज के बारे में सुना है एंड I hope कि आपने एनीमिया के बारे में तो जरूर सुना होगा। जब लाइफ प्रोसेस चैप्टर अगर रीड किया है, पढ़ा है, अच्छे से उसको समझा है, तो डेफिनेटली आप, डेफिनेटली आपने एनीमिया के बारे में तो पढ़ा ही होगा। एनीमिया क्या होता है? तो जब हीमोग्लोबिन की डेफिशिएंसी हो जाती है ब्लड के अंदर तो हम कहते हैं कि एनीमिया हो चुका है। एक्चुअली व्हाट इज इट, ये है क्या? तो देखो, ब्लड के कुछ कंपोनेंट्स होते हैं, उन कंपोनेंट्स में एक आता है आरबीसी, एक आता है डब्ल्यूबीसी, देन आते हैं उसकी प्लेटलेट्स। फाइन, प्लेटलेट्स। नाउ जो आरबीसी है, रेड ब्लड सेल्स, अब ये रेड कलर क्यों होता है इनका? तो इसके ऊपर एक रेड कलर का पिगमेंट होता है। पूरे ब्लड का भी रेड कलर सिर्फ इसी की वजह से होता है, आरबीसी की वजह से, बिकॉज आरबीसी के ऊपर एक रेड कलर का पिगमेंट होता है और उस पिगमेंट का नाम है हीमोग्लोबिन। बेसिकली हीमोग्लोबिन करता क्या है? तो haemoglobin is a, is an oxygen carrier. Haemoglobin is an oxygen carrier. अब ये हीमोग्लोबिन क्या कर रहा है? ऑक्सीजन को कैरी करके लेकर जाता है। ऑक्सीजन को क्या करता है? उठाता है और उठाकर लेकर चला जाता है। कहाँ लेकर जाता है? तो ये कुरियर फैसिलिटी की तरह काम करता है। ये ऑक्सीजन को लेगा और अपने ऊपर बिठाएगा और उसके बाद बॉडी के सारे पार्ट्स के अंदर, सारे सेल्स के अंदर ऑक्सीजन को देकर आएगा। लेकिन इसकी कार्बन डाइऑक्साइड से नहीं बनती है, तो कार्बन डाइऑक्साइड हमेशा डिसॉल्व फॉर्म में आता है, ये हीमोग्लोबिन के ऊपर बैठकर नहीं आता। तो देखो, ऑक्सीजन, हीमोग्लोबिन का काम क्या हो गया? ऑक्सीजन को लेकर जाना। अब अगर हीमोग्लोबिन की डेफिशिएंसी हो जाएगी तो क्या हमारे बॉडी पार्ट्स के अंदर ऑक्सीजन पहुंच पाएगी? नहीं पहुंच पाएगी। सी, जब हमारी बॉडी के अंदर हीमोग्लोबिन है, अच्छे से है, जिस क्वांटिटी में होना चाहिए, एडिक्वेट क्वांटिटी में है, तब तक हमारा ब्लड ये है।
लेकिन जैसे ही यहाँ से हीमोग्लोबिन कम हो जाएगा तो हमारा ब्लड ये है। नाउ थिंक अबाउट इट कि अगर हमारा ब्लड इस तरह से होगा तो क्या हमारी बॉडी प्रॉपरली वर्क करेगी? नहीं करेगी। जब पूरी बॉडी के अंदर ऑक्सीजन पहुंचेगा ही नहीं तो प्रॉपरली रेस्पिरेशन नहीं होगा और उस रेस्पिरेशन नहीं होने से हमें प्रॉपरली एनर्जी नहीं मिलेगी। और इसी थिंग को हम क्या कहते हैं, इसी प्रोसेस, इसी को हम कह देते हैं एनीमिया। एनीमिया के अंदर कहा जाता है कि ब्लड की डेफिशिएंसी हो जाती है, ब्लड की मतलब हीमोग्लोबिन की डेफिशिएंसी हो जाती है। इसका मतलब है कि आयरन की भी डेफिशिएंसी हो जाएगी एंड साथ ही साथ ऑक्सीजन सब जगह नहीं पहुंच पाएगा तो बहुत ज्यादा वीकनेस हो जाएगी, बहुत बॉडी जो है पेल होने लगेगी। फाइन, सो आई होप कि ये क्वेश्चन क्लियर हो गया है। Now come to the next thing. देखो आपको थियोरेटिकल पार्ट में आंसर भी लिखना पड़ेगा एग्जाम के अंदर, डेफिनेट सी बात है, एग्जामिनर कभी भी आपका बोला हुआ नहीं सुनेगा। So you can take the screenshot of every answer. Now come to the next question. Next question is name the intermediate and the end products of glucose breakdown in aerobic respiration. आपको क्या बोला है, इंटरमीडिएट और जो एंड प्रोडक्ट है किसका, एरोबिक रेस्पिरेशन का, वो बताना है। अब बेसिकली रेस्पिरेशन में होता क्या है, तो ग्लूकोज का ब्रेकडाउन किया जाता है। तो जब ग्लूकोज का ब्रेकडाउन साइटोप्लाज्म में किया जाता है तो उसे हम कहते हैं पायरुवेट। एंड जब उस पायरुवेट को फिर से माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर ले जाकर उसका ब्रेकडाउन किया जाएगा तो उसके बाद क्या बनेगा, उससे एनर्जी बनेगी, उसके बाद उससे कार्बन डाइऑक्साइड भी बनेगी and all that. Fine. So देखो रेस्पिरेशन के टू टाइप्स होते हैं बेसिकली। जब हम बात करते हैं ग्लूकोज की तो ग्लूकोज क्या है, एक सिक्स कार्बन मॉलिक्यूल है। जब इसका साइटोप्लाज्म के अंदर ब्रेकडाउन होगा तो उससे क्या बनेगा, पायरुवेट बनेगा। ये सबके अंदर होगा, चाहे वो एरोबिक रेस्पिरेशन है चाहे अनएरोबिक रेस्पिरेशन है, दोनों ही केसेस के अंदर ये प्रोसेस जरूर होगा। ग्लूकोज से पायरुवेट बनेगा, बट कहाँ बनेगा, ये साइटोप्लाज्म के अंदर बनेगा। साइटोप्लाज्म के अंदर पायरुवेट बनने के बाद में जब माइटोकॉन्ड्रिया की बात करेंगे हम एरोबिक रेस्पिरेशन के अंदर, तो ये पूरा प्रोसेस देखो कहाँ होगा, माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर होगा। कब, जब प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन है। फाइन, तो इसमें क्या बनेगा, इसके जो एंड प्रोडक्ट्स होंगे that is CO2 plus water plus energy. अगर हम बात कर ले कि नहीं ह्यूमन बॉडी के अंदर ही होगा, ह्यूमन सेल्स के अंदर होगा, कौन से मसल सेल्स के अंदर, ह्यूमन के मसल सेल्स के अंदर अगर रेस्पिरेशन हो रहा है और उस टाइम पर लेक ऑफ ऑक्सीजन है, ऑक्सीजन है लेकिन कम है, तो उस टाइम पे क्या बनता है, लैक्टिक एसिड और एनर्जी बनती है। एंड आई टोल्ड यू कि जब हम जिम जाते हैं और अचानक से हमारे पैर और हाथ सब दर्द करने लगते हैं, क्यों करते हैं, बिकॉज हमने बहुत मेहनत की थी और उस बहुत मेहनत की वजह से हमारी बॉडी को ज्यादा एनर्जी की रिक्वायरमेंट थी और उस ज्यादा एनर्जी के लिए क्या हुआ, हमारी जो मसल सेल्स है उन्होंने भी रेस्पिरेशन करना शुरू कर दिया। Which respiration, that is anaerobic respiration. तो वहां पर लेक ऑफ ऑक्सीजन की वजह से क्या होता है, लैक्टिक एसिड बनता है, वही हमारे लिए पेन का कारण भी बनता है। आई होप कि आपको याद होगा। चलो, अगर एब्सेंस ऑफ ऑक्सीजन है तो क्या होगा, यीस्ट के अंदर होगी ये रेस्पिरेशन एंड इससे क्या बनेगा, एनर्जी बनेगी, प्लस CO2 बनेगा, प्लस एनर्जी की जगह यहाँ पे आप लिख दे इथेनॉल बनेगा। यहाँ क्या बनेगा, इथेनॉल बनेगा। It is a kind of alcohol, ethanol. चले।
इथेनॉल बन जाएगा यहाँ पर, ठीक है। तो हमें क्वेश्चन में क्या पूछा गया था, end product and intermediate product of glucose breakdown in aerobic respiration, यानी हवा जब एयर की एयर के प्रेजेंस में होता है रेस्पिरेशन तो क्या बनता है, देखो ग्लूकोज से क्या बना, पायरुवेट बना, ये इंटरमीडिएट है। इंटरमीडिएट को और आगे ब्रेक किया गया, कहाँ किया गया, कब किया गया, तो प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन में किया गया माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर। क्या बना उससे, CO2 बना, वाटर बना और एनर्जी बनी। एनर्जी का यूटिलाइजेशन हमने कर लिया, वाटर को हमने यूटिलाइज कर लिया एंड CO2 जो हमारे काम का नहीं है हमने उसको बॉडी से रिमूव कर दिया। बॉडी से हमने क्या कर दिया, रिमूव कर दिया। सो, आप इसको इस तरह से भी बना सकते हो, डायरेक्टली इसका आंसर लिख सकते हो कि ग्लूकोज, ग्लूकोज से बना पायरुवेट, पायरुवेट से बना CO2, water and energy. And energy किसमें बनती है, एटीपी की फॉर्म में बनती है, एडेनोसिन ट्राइफॉस्फेट की फॉर्म में बनती है। Now come to the next question, that is name the components of blood that helps in the formation of blood clot in the event of a cut. जब आपको कट लग जाता है या किसी भी पर्सन को कट लग जाता है तो जो ब्लड क्लॉट का फॉर्मेशन होता है वो किसकी वजह से होता है, तो you know very well कि ब्लड के कुछ कंपोनेंट्स होते हैं, RBC, WBC, platelets and plasma, and सबके फंक्शन पढ़ाए गए थे। तो कौन सा कौन था जो ब्लड क्लॉटिंग में हेल्प करता है, that is platelets. हमेशा कौन हेल्प करेगा, प्लेटलेट्स हेल्प करेंगी। जो प्लेटलेट्स होती है ये क्या करती है, ये ब्लड की क्लॉटिंग बना देती है। जैसे ही ये एयर के कॉन्टेक्ट में आती है तो एक जाल बनाने लगती है और उससे क्या हो जाता है, ब्लड की क्लॉटिंग हो जाती है वहां पर। और जब ब्लड की क्लॉटिंग हो जाएगी तो वहां से ज्यादा ब्लड जो है वो फ्लो नहीं हो पाएगा। Now the come to the next thing. Next thing is what will happen to a plant if its xylem is removed. क्या होता है अगर जाइलम को रिमूव कर दिया जाएगा? तो देखो प्लांट बॉडी के अंदर बेसिकली अगर मैं बात करूं जाइलम और फ्लोएम की तो ये होते क्या है, तो these are vascular bundles, these are vascular bundles. अब ये वास्कुलर बंडल्स क्या करते हैं, तो दोनों ही ट्रांसपोर्टेशन में हेल्प करते हैं। वास्कुलर बंडल्स किसमें हेल्प करते हैं, ट्रांसपोर्टेशन में हेल्प करते हैं। तो जब हम बात करेंगे जाइलम की तो जाइलम किसमें हेल्प करेगा, जाइलम ट्रांसपोर्ट करेगा किसका, जल का। याद करो जाइलम किसका ट्रांसपोर्ट करेगा, जल का ट्रांसपोर्टेशन करेगा, मतलब कि वाटर का। एंड वाटर के साथ में और कौन सी चीज जो होती है वो ट्रांसपोर्ट होती है, वो होती है मिनरल्स। वाटर के साथ में कौन होता है ट्रांसपोर्ट, मिनरल्स होते हैं, मिनरल्स ट्रांसपोर्ट होते हैं। नाउ अगर हम बात करें फ्लोएम की, तो फ्लोएम से कौन ट्रांसपोर्ट होता है, फ्लोएम के अंदर ट्रांसपोर्टेशन का काम जो है, फ्लोएम में ट्रांसपोर्टेशन किसका होता है, फूड का होता है, ठीक है। फूड का ट्रांसपोर्टेशन होता है फ्रॉम लीफ टू रूट। लेकिन जब हम बात करेंगे जाइलम की, जहां पर वाटर एंड मिनरल्स का ट्रांसपोर्टेशन हो रहा है, that is from root to every part of the plant. Now देखो जाइलम को अगर रिमूव कर दिया जाएगा तो क्या होगा, अभी हमने क्या पढ़ा कि जाइलम अगर प्लांट बॉडी के अंदर प्रेजेंट है तो उसके अंदर वाटर एंड मिनरल का ट्रांसपोर्टेशन करने में वो हेल्प करेगा। अब अगर बाय चांस हमने किसी प्लांट के अंदर से जाइलम को रिमूव कर दिया तो क्या होगा, जाइलम को रिमूव करते ही प्लांट बॉडी अपने अंदर वाटर को एब्जॉर्ब नहीं कर पाएगी। भाई रूट्स ने वाटर को एब्जॉर्ब कर लिया लेकिन वो पानी वहीं पड़ा रहेगा, वो आगे बढ़ेगा ही नहीं, because xylem है ही नहीं जब उसके अंदर, तो पानी आगे कैसे बढ़ सकता है? और मिनरल्स भी नहीं मिलेंगे, वाटर भी नहीं मिला, तो प्लांट बॉडी को अगर मिनरल्स नहीं मिले, वाटर नहीं मिला, तो क्या प्लांट बॉडी सर्वाइव कर सकती है? बिल्कुल भी नहीं कर सकती। ह्यूमन बॉडी को ही ले ले, अगर उसको पानी नहीं मिले कुछ टाइम तक तो क्या होता है, ह्यूमन बॉडी बहुत ज्यादा खराब होने लगती है, धीरे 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 जो है पर्सन की डेथ भी हो सकती है। तो वैसे ही जब यहाँ पर वाटर और मिनरल्स दोनों ही प्रोवाइड नहीं हो पाएंगे, यानी खाना पानी दोनों ही नहीं मिलेगा, तो क्या होगा, प्लांट बॉडी सर्वाइव नहीं कर पाएगी और प्लांट बॉडी जो है वो खत्म हो जाएगी, वो डेड प्लांट में कन्वर्ट हो जाएगी। तो चले नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाए। ये आपका आंसर जो आप थ्योरेटिकल पार्ट के अंदर उसको लिख सकते हो। Now come to the next question. Next is why do herbivores have longer small intestine than carnivore? Herbivores के पास में लॉन्गर स्मॉल इंटेस्टाइन क्यों होती है? भाई स्मॉल इंटेस्टाइन सबकी बॉडी के अंदर होती है, सारे ही लिविंग ऑर्गेनिज्म के अंदर, मतलब जो मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म है उनके अंदर क्या होती है, स्मॉल इंटेस्टाइन होती है। स्मॉल इंटेस्टाइन भले होती खुद भले लॉन्ग है, लेकिन उसका नाम स्मॉल इंटेस्टाइन है, ठीक है। अब ये जो स्मॉल इंटेस्टाइन है ये हर्बीवोर्स के अंदर थोड़ी सी लॉन्ग होती है, थोड़ी सी ज्यादा लंबी होती है, लेकिन कार्निवोर्स के अंदर थोड़ी सी शॉर्ट होती है। अब ऐसा क्यों, ये भेदभाव क्यों हुआ कि भाई हर्बीवोर्स के अंदर तो लंबी दे दी लेकिन कार्निवोर्स के अंदर तो बहुत छोटी सी स्मॉल इंटेस्टाइन दी है, इतना भेदभाव क्यों हुआ है? तो ये इतना भेदभाव इसलिए हुआ है because जो हर्बीवोर्स होते हैं, हर्बीवोर्स की बॉडी के अंदर एक स्पेशल टाइप का एंजाइम होता है जिसकी वजह से वो सेल्यूलोज को भी डाइजेस्ट कर सकते हैं। किसको डाइजेस्ट कर पा रहे हैं? सेल्यूलोज को डाइजेस्ट कर पाते हैं। That is why इनकी स्मॉल इंटेस्टाइन जो होती है थोड़ी सी लॉन्ग होती है। देखो एक स्पेशल टाइप का एंजाइम है, इसकी वजह से सेल्यूलोज को डाइजेस्ट कर लेंगे, लेकिन सेल्यूलोज को डाइजेस्ट करने में थोड़ा सा टाइम ज्यादा लगता है because ये बहुत कॉम्प्लेक्स होता है, इसलिए स्मॉल इंटेस्टाइन जो होती है वो हर्बीवोर्स की थोड़ी सी लॉन्ग होती है। लेकिन अगर मैं बात करूं लायन की, यानी कार्निवोर की अगर मैं बात करूं, तो वहां पर स्मॉल इंटेस्टाइन थोड़ी सी एज कंपेयर टू हर्बीवोर छोटी होगी। क्यों होगी? Because यहाँ पर इनको सेल्यूलोज को बिल्कुल भी डाइजेस्ट नहीं करना है। देखो कितने गुस्से में है ना कि हम हमारे पास छोटी क्यों है, तो इनके पास छोटी इसलिए है because इनको सेल्यूलोज को डाइजेस्ट नहीं करना होता है। ये प्लांट बॉडी को नहीं यूटिलाइज करता है, ये घास नहीं खाते हैं, तो इनकी बॉडी जब सेल्यूलोज को डाइजेस्ट कर ही नहीं रही है तो ज्यादा कॉम्प्लेक्स चीजें डाइजेस्ट नहीं कर रही है। इसका मतलब है कि स्मॉल इंटेस्टाइन जो होगी वो इनके पास छोटी होगी और हर्बीवोर की थोड़ी सी लंबी होगी। चले आगे आ जाए नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Next question is what are the final products after digestion of carbohydrates and protein. Carbohydrate and protein के डाइजेशन के बाद में आपके पास में एंड प्रोडक्ट्स क्या आते हैं? यानी कि अगर मैं बात करूं कार्बोहाइड्रेट की स्मॉलर यूनिट की, देखो दो क्वेश्चन बनते हैं इससे। एक क्वेश्चन तो हमारा जो लिखा है कि फाइनल प्रोडक्ट्स क्या होता है अगर कार्बोहाइड्रेट का डाइजेशन किया जाएगा या प्रोटीन का डाइजेशन किया जाएगा। इसी की जगह अगर क्वेश्चन आ जाए कार्बोहाइड्रेट और प्रोटीन जो है वो किससे मिलकर बना है, या क्वेश्चन आ जाए कि smallest smallest unit of carbohydrate and protein क्या है, तब भी आपको सेम आंसर लिखना है। क्या होगा आंसर? तो देखो कार्बोहाइड्रेट का जब ब्रेकडाउन किया जाता है तो वो लास्ट में किसमें कन्वर्ट हो जाता है, ये लास्ट में कन्वर्ट हो जाता है आपके ग्लूकोज में। ग्लूकोज में भी कौन सा होगा? ग्लूकोज में भी हमेशा मोनोसैकेराइड्स होंगे। फाइन, तो बिल्कुल स्मॉलर स्मॉलर यूनिट्स, बिल्कुल वन वन यूनिट जो होती है, स्मॉलेस्ट यूनिट जो होगी वो उसमें कन्वर्ट हो जाएंगे आफ्टर डाइजेशन। और अगर हम बात करें प्रोटीन की, तो ये हमने कई बार पढ़ा है कि प्रोटीन किससे मिलके बना होता है, प्रोटीन बना होता है एमिनो एसिड्स का। प्रोटीन किसका बना होता है? एमिनो एसिड्स का बना होता है। इसका मतलब क्या हुआ? एमिनो एसिड। इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि जो प्रोटीन है उसका एंड प्रोडक्ट क्या होगा, प्रोटीन के डाइजेशन का एंड प्रोडक्ट क्या होगा, हमेशा एमिनो एसिड होगा। या मैं बोलूं प्रोटीन की जो स्मॉलेस्ट यूनिट है वो कौन सी होगी, तो वो हमेशा कौन सी है, एमिनो एसिड होती है। और स्टमक के अंदर यहाँ पर देखो, यहाँ प्रोटीन का डाइजेशन शुरू हो जाता है, स्टमक से प्रोटीन का डाइजेशन शुरू हो जाता है, देन स्मॉल इंटेस्टाइन में होता है, एंड देन लास्ट के अंदर अमीनो एसिड जो है उसको एब्जॉर्ब कर लिया जाता है। यहाँ पर ये पूरा क्या दे रखा है, ग्लाइकोजन को, ग्लाइकोजन को कहाँ से किस तरह से आ, उनका डाइजेशन किया जाता है, प्लस ये किसमें कन्वर्ट होते हैं, मोनोसेकेराइड्स, डाइसेकेराइड्स। ये वैसे ऑलरेडी हम ये सारी चीजें जब चैप्टर हमने पढ़ा था तो हम पढ़ चुके हैं। सो हमें जस्ट क्या करना है, क्वेश्चन का आंसर। तो क्वेश्चन का आंसर क्या हुआ, कार्बोहाइड्रेट की स्मॉलर स्मॉलेस्ट यूनिट क्या है, ग्लूकोज है। जब भी आप उसका ब्रेकडाउन करेंगे, जब उसका डाइजेशन होगा तो ये हमेशा ग्लूकोज में ही कन्वर्ट होगा। नेक्स्ट थिंग, अगर हम प्रोटीन की बात करते हैं तो ये हमेशा किसमें कन्वर्ट होगा, एमिनो एसिड्स के अंदर ही कन्वर्ट होगा। चलो नाउ आगे बढ़ जाते हैं हम, फिर आगे और आगे आके हमारे नए क्वेश्चन पे आ जाते हैं। नया क्वेश्चन क्या बोल रहा है, नया क्वेश्चन पूछ रहा है कि भाई explain the process of nutrition in amoeba. कि हमें क्या एक्सप्लेन करना है, न्यूट्रिशन इन अमीबा को एक्सप्लेन करना है कि अमीबा के अंदर न्यूट्रिशन जो है उसको किस तरह से लिया जाता है, एंड अमीबा के अंदर जो है वो बेसिक यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म है, किस तरह से न्यूट्रिएंट दिया जाएगा, किस तरह से फूड को इंटेक किया जाएगा, कैसे उसकी बॉडी जो है डाइजेशन करेगी और कैसे वो सारे न्यूट्रिएंट्स को एब्जॉर्ब करेगी। तो ये सारी चीजें आपको इसमें बतानी है। देखो अमीबा के न्यूट्रिशन में क्या होता है, तो हमें पता है कि अमीबा जो है वो एक यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म होता है, यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म है। एंड इसी के साथ साथ इसका जो स्ट्रक्चर है वो बिल्कुल भी फिक्स नहीं है, स्ट्रक्चर जो है वो कंटिन्यूअसली वेरी करता रहता है, कंटिन्यूअसली चेंज होता रहता है। एक सिंगल सेल से ही तो बना है ये, ज्यादा सेल्स तो है नहीं इसके पास में। तो ये जो सिंगल सेल स्ट्रक्चर है इसके अंदर क्या होता है, ये एक ऐसा स्ट्रक्चर है जिसका शेप बिल्कुल भी फिक्स नहीं है। अब जब शेप फिक्स नहीं है तो जैसे ही इसके आसपास में कोई भी फूड पार्टिकल आएगा तो इसको ये सोचने की जरूरत नहीं है कि हाँ मेरे बॉडी के इस पोर्शन के पास में आया है लेकिन जब ये यहाँ आएगा तो मैं उसको खा सकता हूँ, नहीं।
अमीबा अपनी बॉडी के कोई भी पार्ट से फूड को अंदर ले सकता है, ठीक है। कैसे लेगा ये? तो अमीबा जैसे ही किसी फूड पार्टिकल को देखता है तो ये क्या करता है, एक फॉल्स फीट निकालता है, बिल्कुल झूठे पैर निकालता है, फॉल्स फीट निकालेगा। इसको हम क्या नाम देते हैं, स्यूडोपोडिया नाम दे देते हैं। किस क्या नाम देते हैं हम इसको? हम नाम देते हैं स्यूडोपोडिया। अब ये स्यूडोपोडिया क्या करेगा, देखो यहाँ पर इसको घेर लेगा, जो फूड पार्टिकल है उसको इसने क्या किया, घेर लिया। घेरने के बाद में क्या होगा, ये इसको इनटेक कर लेगा। और ये जो इनटेक वाला प्रोसेस है जहां पर फूड पार्टिकल को प्लांट अमीबा की बॉडी ने क्या किया, अपने अंदर ले लिया है, भले ही एक स्पेस के अंदर लिया है लेकिन ले तो लिया है, तो उसे हम क्या कहते थे इस प्रोसेस को, इस प्रोसेस को हम कहते हैं इंजेशन। इस प्रोसेस को क्या कहते हैं हम, इंजेशन कह देते हैं। ये जो फर्स्ट आपको नजर आ रहा है इंजेशन हो रहा है। इंजेशन के बाद में क्या होगा, तो इसका होगा डाइजेशन। डाइजेशन कैसे होगा, देखो यहाँ जो इसके अंदर साइटोप्लाज्मा है, भाई सारे ही सेल्स के अंदर क्या होता है, सेल मेम्ब्रेन होती है, बीच में न्यूक्लियस होता है और बीच के अंदर एक फ्लूइड फिल होता है जिसको हम क्या कहते हैं, साइटोप्लाज्म कहते हैं। तो यहाँ पर भी क्या प्रेजेंट है, साइटोप्लाज्म प्रेजेंट है। इस साइटोप्लाज्म में से जब ये सारे पार्टिकल्स जो है, जो कौन से पार्टिकल्स, जो डाइजेस्टिव एंजाइम्स होंगे, डाइजेस्टिव जूसेस होंगे, वो सब कहाँ चले जाएंगे, इस वैक्यूओल के अंदर चले जाएंगे। साइटोप्लाज्म के थ्रू क्या होगा, साइटोप्लाज्म के थ्रू जितने भी डाइजेस्टिव एंजाइम्स है वो सब कहाँ चले जाएंगे, इस वैक्यूओल के अंदर चले जाएंगे। और अब इस वैक्यूओल के अंदर क्या है, ये जो खाली स्पेस है यहाँ पर क्या है, यहाँ पर ओनली फूड पार्टिकल है और साथ ही साथ उसके डाइजेस्टिव एंजाइम्स है। तो अब क्या होगा, ये डाइजेस्टिव एंजाइम्स क्या करेंगे, इसका डाइजेशन करने का काम करेंगे। तो ये डाइजेस्टिव एंजाइम्स जो है इसको ब्रेक करेंगे, ब्रेक करके इसका डाइजेशन करेंगे। एंड जब इसका डाइजेशन हो जाएगा तब क्या होगा, इनकी बॉडी में डाइजेशन होने के बाद में यहाँ पर क्या होगा, देखो पूरे जो रिमेनिंग पार्ट, जो न्यूट्रिएंट्स होते हैं जो कि अमीबा की बॉडी के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, अब इसका एब्जॉर्प्शन कर लिया जाएगा। जैसे साइटोप्लाज्म के थ्रू सारे डाइजेस्टिव जूसेस को, एंजाइम्स को वैक्यूओल के अंदर भेजा गया था, सेम वैसे ही वैक्यूओल में से इंपॉर्टेंट थिंग्स जो होगी, जो न्यूट्रिएंट्स होंगे, उनको एब्जॉर्ब कर लिया जाएगा। तो यहाँ पर देखो क्या हुआ, यहाँ पर ही तो हमने क्या किया था, अभी देखो डाइजेशन हुआ था, इस डाइजेशन के बाद अब क्या होगा, एब्जॉर्प्शन होगा। अब क्या होगा, डाइजेशन के बाद में एब्जॉर्प्शन होगा। और एब्जॉर्प्शन किसका, ओनली न्यूट्रिएंट्स का। जो भी चीजें अमीबा की बॉडी को रिक्वायर्ड है वो सारी चीजें जो है इसके अंदर एंटर यहाँ पर हो जाएगी, यहाँ इस साइड में एंटर हो जाएगी, ठीक है। यहाँ साइटोप्लाज्म के थ्रू क्या हो गया, अंदर की तरफ चली जाएगी। तो ये क्या होता है, ये होता है एब्जॉर्प्शन। तो अमीबा की बॉडी ने क्या किया, डाइजेशन के बाद में न्यूट्रिएंट्स को एब्जॉर्ब कर लिया। Now absorption के बाद अब क्या होगा, अब होगा असिमिलेशन। असिमिलेशन का मतलब क्या होता है, जो भी फूड पार्टिकल्स आ गए हैं बॉडी के अंदर उसका यूटिलाइज करके एनर्जी को बनाना, तो उसको हमने क्या नाम दिया, एसिमिलेशन नाम दिया। तो यहाँ एसिमिलेशन हो जाएगा, प्लस जितना भी वेस्ट प्रोडक्ट है वो सारा इस वैक्यूओल के अंदर कलेक्ट हो जाएगा।
यहाँ जो भी वेस्ट प्रोडक्ट होगा सबका सब कहाँ जाएगा, इस वैक्यूल के अंदर चला जाएगा, वैक्यूल के अंदर यहाँ पर एंक्लोज हो जाएगा। अब जिस जिस तरह से स्यूडोपोडिया निकाल कर इसने फूड को एनगल्फ किया था, सेम उसी प्रोसेस से ये स्यूडोपोडिया निकाल के क्या करेगा, इस वैक्यूल को फिर से फ्री कर देगा। यानी कि इस वैक्यूल के अंदर जितना भी वेस्ट प्रोडक्ट है वो सारा कहाँ चला जाएगा, अगेन बाहर की साइड में चला जाएगा। तो ये प्रोसेस था कि न्यूट्रिशन जो है अमीबा को न्यूट्रिशन में मिल गया और अमीबा की बॉडी के अंदर अभी कोई भी वेस्ट प्रोडक्ट भी नहीं है। एंड ये वेस्ट प्रोडक्ट को जो रिमूव कर रहे हैं इस प्रोसेस को हम क्या कहते हैं, इजेशन कहते हैं। तो ये इजेशन एंड इंजेक्शन, इंजेशन में कंफ्यूज नहीं होना है, इजेशन है और ये क्या था, इंजेशन था, इंजेशन था। अब ये इंजेशन का मतलब क्या होता है, इंजेक्ट करना, बॉडी के अंदर इंटेक करना। लेकिन इजेशन का मतलब क्या होता है, बॉडी में से रिमूव करना, वेस्ट प्रोडक्ट को वहां से रिमूव कर देना। Now the next question is, देखो ये तो हमारा आंसर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, नाउ आप जब एग्जाम के अंदर आंसर लिखेंगे तो ये आपको पूरी थ्योरी लिखनी है कि एक्चुअली अमीबा है क्या, किस तरह से वो, अ, इंजेशन करता है, तो इंजेशन का पूरा प्रोसेस आएगा। देन उसके बाद में आपको लिखना है डाइजेशन का कंप्लीट प्रोसेस, एंड उसके बाद एब्जॉर्प्शन का कंप्लीट प्रोसेस, एसिमिलेशन का एंड इजेशन का कंप्लीट प्रोसेस आपको एग्जाम के अंदर लिखना है। देखो according to the number distribution करना, अगर सपोज वन और टू मार्क का आता है तो आप डायग्राम को बनाने के बाद भी लीव कर सकते हो कि ओके डन, इट्स डन, इतना ही हमको करना है, ठीक है। लेकिन अगर क्वेश्चन आ जाए नहीं फाइव और सिक्स मार्क्स का, तो आपको क्या करना है, डायग्राम तो बनाना ही बनाना है, साथ ही साथ में पूरा का पूरा थियोरेटिकल पार्ट लिखना है कि किस तरह से चीजें जो है हो रही है, लाइक किस तरह से अमीबा जो है वो न्यूट्रिएंट्स को एब्जॉर्ब कर पा रहा है, न्यूट्रिशन को ले पा रहा है, तो पूरा का पूरा प्रोसेस जो है वो उसको रिटर्न पार्ट में लिखना भी है, अगर ज्यादा मार्क का क्वेश्चन आए तो, अदरवाइज नहीं। चलो next question is state two differences between capillaries, arteries and veins, not capillaries, arteries और वीन के बीच में आपको दो डिफरेंसेस बताने हैं। तो देखो सिंपल सी चीज है, इस कलर को देख के हमको पता है कि आर्टरीज जो होती है वो क्या लेकर जाती है, वो प्योर ब्लड को लेकर जाती है, लेकिन जो वीन्स होती है ये इम्प्योर ब्लड को लेकर जाने का काम करती है। उसके अलावा जो वीन्स होती है उनकी जो वॉल है, इनकी वॉल कैसी होती है, इनकी वॉल जो है पूरी थिक होती है, ठीक है, इनकी वॉल कैसी होती है, थिक होती है। लेकिन वीन की वॉल कैसी होती है, बिल्कुल थिन होती है। वील की वॉल, वीन की वॉल कैसी होती है, बिल्कुल थिन वॉल होती है, ठीक है, इसकी वॉल थिक होगी, इसमें देखो थिन वॉल होगी। एंड यहाँ आर्टरीज के अंदर जो ब्लड फ्लो होता है उसका प्रेशर थोड़ा सा ज्यादा होता है, तो ब्लड फ्लो का क्या होगा, प्रेशर ज्यादा होगा, ठीक है, प्रेशर ज्यादा होगा। लेकिन यहाँ पर वीन के अंदर जो ब्लड फ्लो होगा उसका प्रेशर बिल्कुल लेस होगा, लेस प्रेशर होगा ये आर्टरी से, तो इसका प्रेशर जो है वो बिल्कुल कम होगा। और इसी प्रेशर कम की वजह से ही क्या होता है, इसकी वॉल जो है थिन होती है। और आर्टरीज के अंदर ब्लड का प्रेशर ज्यादा होता है, इसलिए जो वॉल है वो थोड़ी सी थिक होती है। फाइन, आर्टरीज के अंदर यहाँ पर कोई भी वॉल्व नहीं लगे होते, नो वॉल्व, ठीक है, नो वॉल्व, कोई भी वॉल्व नहीं लगे हैं, लेकिन यहाँ पर जो है वॉल्व लगे होते हैं। क्यों लगे होते हैं? ताकि वीन के अंदर जब ब्लड फ्लो हो रहा है तो वो बैक साइड में ना आ जाए, किसी भी रीजन से ब्लड जो है वो बैक साइड में फिर से नहीं आना चाहिए वीन के अंदर, बिकॉज ये इम्प्योर ब्लड है। दैट इज वाई इसके अंदर क्या लगे होते हैं, वॉल्व लगे होते हैं। चलो, सो आर्टरीज को वैसे फर्दर डिवाइड किया जाता है, तभी तो क्या बनता है कंटिन्यूअसली कैपिलरीज, कैपिलरीज को मिला के फिर बन जाता है वीन। चलो देखो, ब्लड के अंदर आ गया कि अगर ऑक्सीजनेटेड और प्योर ब्लड है तो आर्टरीज लेकर जाएंगी, अगर इम्प्योर ब्लड है, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड है जिसके अंदर वेस्ट बहुत ज्यादा है तो वो कौन लेकर जाएगा, वीन लेकर जाएगी। आर्टरीज की जो वॉल होती है वो रिजिड होती है, बहुत थिक होती है, बहुत ही हाई मस्कुलर, हाईली मस्कुलर होती है। लेकिन अगर मैं बात करूं वीन्स की तो बहुत थिन होती है, बहुत आराम से, कोई टेंशन नहीं है उनको, बहुत पतली पतली सी होती है, ठीक है। बॉडी लोकेशन क्या होती है, तो ये डीप में होती है, जो ये आर्टरीज है ये बहुत डीप में होती है, लेकिन जो वीन्स होती है ये थोड़ी सी ऊपर की तरफ दिख जाती है। तो आपने अगर हाथ में देखा हो कभी तो ब्लू कलर की लाइंस दिखती है, ब्लू ग्रीन कलर की हमें वीन्स नजर आती है। आई होप कि आपको पता होगा ये क्या होती है, वीन्स होती है जो बॉडी में थोड़ा सा ऊपर की तरफ होती है, दैट इज वाई हमें नजर आ जाती है। लेकिन जो डीप में है वो कौन है, आर्टरी है, जो हमें आज तक नजर नहीं आई है। एंड वन मोर थिंग कि इसका ये जो ब्लू कलर आपको नजर आ रहा है, ब्लू ग्रीन कलर जो नजर आ रहा है, तो एक्चुअली हमारा ब्लड यहाँ पर ब्लू ग्रीन कलर का नहीं होता है, लेकिन ये सिर्फ हमको दिखाई देता है बिकॉज ऑफ, uh, लाइट का डिस्पर्जन जब होगा तो हमें क्या दिखेगा, ब्लू कलर ही नजर आएगा। चलो आगे आ जाओ। देखो आर्टरीज के अंदर आप इस तरह से आंसर लिख सकते हो पॉइंट्स के अंदर इफ यू वांट। अ, अगर क्वेश्चन बड़ा है तो लिखेंगे, नहीं बड़ा है तो नहीं लिखेंगे, वो वाला चीज है। चलो नेक्स्ट थिंग पे आ जाओ। Next thing is draw a diagram of human excretory system and label renal artery and urethra. State in the, uh, in brief of function of renal artery, kidney, ureter and urinary bladder. आपको क्या करना है, ह्यूमन एक्सक्रीटरी सिस्टम जो है पूरा का पूरा फॉर्म करना है एंड उसका डायग्राम बनाने के साथ साथ में हमें बताना है कि रेनल आर्टरी कहाँ होती है, किडनी कहाँ होती है एंड यूरेटर कहाँ है एंड यूरिनरी ब्लैडर कहाँ है। एंड उसके अलावा देखो क्वेश्चन में तो वैसे आपको यही दिया है कि रेनल आर्टरी एंड यूरेथ्रा कहाँ है ये बताना है, लेकिन आप क्या करेंगे जब डायग्राम फॉर्म करेंगे तो सारी ही चीजों को मार्क करना है। एंड बायोलॉजी के अंदर डायग्राम्स तो बिल्कुल नहीं भूलने हैं, दे आर वेरी इंपॉर्टेंट, एक भी डायग्राम हमसे मिस नहीं होना चाहिए। चलो एंड इन सबके हमें क्या बताना है, फंक्शन बताने हैं इन चारों के। तो देखो सबसे पहले हम क्या चेक कर लेते हैं, हमारा स्ट्रक्चर चेक कर लेते हैं। स्ट्रक्चर में देखो क्या होगा, स्ट्रक्चर के अंदर हमको पता है कि हमारे यहाँ पे क्या होता है, ह्यूमन एक्सक्रीटरी सिस्टम के अंदर दो किडनीज होती है। ह्यूमन एक्सक्रीटरी सिस्टम में क्या होता है, दो किडनीज होती है, बीन शेप की किडनी होती है। इस किडनी के अंदर लाने वाला जो प्योर ब्लड है, जो इसके अंदर आने वाला प्योर ब्लड है, ठीक है, जो इसके अंदर आने वाला प्योर ब्लड है, इस प्योर ब्लड को हम क्या कह देते हैं, इस प्योर ब्लड को हम, प्योर ब्लड वाली जो ये आर्टरी आ रही है इसको हम क्या कहेंगे, ये रेनल आर्टरी। ये कौन सी आर्टरी है, रेनल आर्टरी है, जो कि किसको लेकर आती है, प्योर ब्लड को लेकर आती है, ठीक है, ये रेनल आर्टरी है। चलो एंड उसके बाद ये दोनों क्या हो जाते हैं, ये बीन शेप क्या है, किडनी है। कि दोनों ही किडनी में से देखो एक पाइप लाइक स्ट्रक्चर निकल रहा है, दोनों ही किडनी में से एक पाइप लाइक स्ट्रक्चर निकल रहा है। और इस पाइप लाइक स्ट्रक्चर को क्या कहा जाता है, तो इस पाइप लाइक स्ट्रक्चर को कहा जाता है यूरेटर। क्या कहा जाता है, यूरेटर्स कहा जाता है। अब ये यूरेटर्स क्या करते हैं, तो देखो किडनी के अंदर लगे होते हैं नेफ्रॉन्स। किडनी की जो स्मॉलेस्ट यूनिट है वो क्या है, नेफ्रॉन्स है, ठीक है। अब ये जो नेफ्रॉन्स होते हैं ये क्या करते हैं, ये ब्लड, ये यूरिन फॉर्मेशन में हेल्प करता है। तो इस किडनी के अंदर क्या होता है, यूरिन का फॉर्मेशन होता है। जब यूरिन पूरा बन चुका है तो ये क्या होगा, यूरेटर के थ्रू कहाँ आ जाएगा, नीचे आ जाएगा। इस यूरेटर के थ्रू ये कहाँ आएगा, यूरिनरी ब्लैडर में आएगा। ये क्या है, यूरिनरी ब्लैडर है। कौन सा यूरिनरी ब्लैडर है ये, ठीक है, यूरिनरी ब्लैडर। तो यूरेटर के थ्रू पूरा जो यूरिन है वो कहाँ चला जाएगा, यूरिनरी ब्लैडर में आएगा। एंड इस ब्लैडर के अंदर जब ये ब्लैडर बहुत ज्यादा फुल हो जाएगा तब क्या होगा, यूरेथ्रा के थ्रू ये बॉडी में से रिमूव कर दिया जाएगा। तो यहाँ पर देखो सबका काम क्या होता है। रीनल आर्टरी का तो हमको पता है कि ब्लड को लेकर आना है ताकि ब्लड को हम क्या कर सके, प्योर कर सके। तो किडनी क्या करेगी, उसको प्योर करने का काम करेगी। उसके बाद में जो हमने कहा यूरेटर, यूरेटर क्या करता है, जो भी यूरिन का फॉर्मेशन हो चुका है उस यूरिन को यूरिनरी ब्लेडर तक लेकर आता है। एंड यूरिनरी ब्लेडर क्या करेगा, तो ये एक स्टोरेज स्टोरेज हाउस है, स्टोर हाउस है या फिर स्टोरेज है, जिसके अंदर पूरा का पूरा यूरिन जो है वो कलेक्ट हो जाता है। एक सर्टेन लिमिट तक कलेक्ट होने के बाद में यूरेथ्रा के थ्रू, यूरेथ्रा की जो ओपनिंग है वो ओपन हो जाएगी और इस यूरेथ्रा के थ्रू हमारी बॉडी में से ये जो यूरिन फॉर्मेशन हुआ है इस यूरिन का डिस्पर्जल हो जाएगा, ये हमारी बॉडी में से रिमूव कर दिया जाएगा एज वेस्ट। फाइन, तो ये हमारा क्या था, ह्यूमन एक्सक्रीटरी सिस्टम था। ये आप देख सकते हो कि किस तरह से हमें आंसर लिखना है। नाउ चल आगे आ जाए, नेक्स्ट थिंग पे आ जाए। ये सारी चीजें तो हमें लिखनी है एंड एक्चुअली ये सारा हमें क्या करना है, एग्जाम के लिए लर्न भी करना है। ऐसा नहीं कि इनको लर्न नहीं करना है, एक्चुअली ये सारी चीजें लर्न होनी चाहिए। हम तो बोल देंगे कि हाँ ठीक है ये वाला ये वाला काम है, फिर हमको याद आएगा एग्जाम के अंदर कि अच्छा हाँ मैम ने कहा था कि यूरिनरी ब्लैडर में क्या होता है, पूरा का पूरा जो यूरिन है वो स्टोर होता है। कितने टाइम के लिए होता है, जब तक कि जो यूरिनरी ब्लैडर है वो पूरा का पूरा भर नहीं जाता। फाइन, तो इन सबको हमें इस लैंग्वेज में लिखना भी तो है कि हमें एग्जाम के अंदर इस तरह से लिखना है। फाइन, चलो थियोरेटिकल पार्ट आपको याद होना चाहिए। Now the next question is, देखो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है। Next question is draw a schematic representation of transport and exchange of oxygen and carbon dioxide during transportation of blood in human beings and label on it. अब ये इतना बड़ा क्वेश्चन देखने ना कंफ्यूजन में नहीं जाना कि यार इतना बड़ा क्वेश्चन है हम आंसर कैसे करेंगे, नहीं, बहुत ही ज्यादा इजी इसका आंसर होने वाला है आपके लिए, ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड आंसर्स नहीं है, तो ज्यादा सोचने की जरूरत भी नहीं है, बहुत ही आसानी से आप इनका आंसर दे सकते हो। देखो इतना बड़ा क्वेश्चन है तो छोड़ना नहीं है, बिल्कुल भी पढ़ना जरूर है। जितना बड़ा क्वेश्चन होता है ना उतना ही ईजी उसका आंसर भी होता है।
क्या बोल रहे हैं? Draw schematic representation of transportation, transport and exchange of oxygen and carbon dioxide during transportation of blood in human beings and label on it. पूरा ह्यूमन बीइंग के अंदर ब्लड का ट्रांसपोर्टेशन बताना है। बताया था, एक तो हार्ट होता है, दूसरा हमने देखा था क्या, डबल सर्कुलेटरी सिस्टम। तो डबल सर्कुलेटरी सिस्टम को ही हमें यहाँ पर क्या करना है, फॉर्म करना है। एंड उसके ऊपर क्या लेबल करना है, लंग कैपिलरीज को बताना है, पल्मोनरी आर्टरी को बताना है जो लंग्स तक जाती है, आयोटा टू बॉडी बताना है and pulmonary veins from lungs बताना है। कैसे बताएंगे, तो ये हम बताएंगे हमारे डबल सर्कुलेटरी सिस्टम के अंदर। अब ये जो डबल सर्कुलेटरी सिस्टम है इसके अंदर हो क्या रहा है, तो हमें बहुत ही अच्छे से पता है कि जो पल्मोनरी वीन होती है, पल्मोनरी वीन के थ्रू देखो, पल्मोनरी वीन के थ्रू कहाँ गया सारा का सारा ब्लड, ये ब्लड गया हमारे हमारे लेफ्ट वेंट्रिकल के, लेफ्ट एट्रियम के अंदर। किसमें गया, लेफ्ट एट्रियम के अंदर गया। लेफ्ट एट्रियम के अंदर ये ब्लड जाएगा और उसके बाद कहाँ चला जाएगा, लेफ्ट वेंट्रिकल के अंदर चला जाएगा। पहले कहाँ जाएगा, लेफ्ट एट्रियम में, देन जाएगा लेफ्ट लेफ्ट वेंट्रिकल के अंदर, ठीक है। पहले ये गया लेफ्ट एट्रियम में, देन गया लेफ्ट वेंट्रिकल के अंदर। वेंट्रिकल में ब्लड जाने के बाद में क्या होगा, लेफ्ट वेंट्रिकल में जाने के बाद ये अयोटा के थ्रू यानी आर्टरीज के थ्रू देखो क्या आ जाएगा, पूरी बॉडी के ब्लड में चला जाए, पूरी बॉडी की तरफ चला जाएगा। अब ये जब बॉडी की तरफ जा रहा है तो आगे देखो क्या होगा, सारे सेल्स तक ये अकेला पाइप तो पहुंच नहीं सकता, तो इससे क्या किया, फर्दर आगे जो है ये पाइप डिवाइड हो गया। ये पाइप फर्दर आगे डिवाइड हो गया, किसमें कन्वर्ट हो गया, कैपिलरीज में कन्वर्ट हो गया। दीज आर द कैपिलरीज, ये क्या है, कैपिलरीज है। कैपिलरीज के अंदर ये ब्लड जो है कन्वर्ट हो गया, डिवाइड हो गया। कैपिलरीज के अंदर डिवाइड क्यों हो रही है, कैपिलरीज है। अब इन कैपिलरीज के अंदर डिवाइड क्यों हुआ है, ये इसलिए हुआ है ताकि सारे ही बॉडी पार्ट्स तक ही जाके पहुंच सके। इस कैपिलरीज के बाद में क्या होगा, देखो अगेन वेना केवा के थ्रू सारा ब्लड कहाँ जाएगा, पूरा जो इम्प्योर ब्लड होगा वो इम्प्योर ब्लड कहाँ जाएगा, इम्प्योर ब्लड जाएगा राइट एट्रियम के अंदर एंड देन राइट वेंट्रिकल के अंदर। कुछ को ऐसा लग रहा होगा कि मैम सारा ब्लड तो जो है सबसे पहले कहाँ जाता है, हमेशा राइट राइट एट्रियम में जाता है, देन राइट वेंट्रिकल में आता है। तो भैया हमेशा हम शुरुआत कहाँ से करते हैं, हमारे इम्प्योर ब्लड से। वो इम्प्योर ब्लड जो कहाँ से आ रहा है, पूरी बॉडी के ब्लड से आ रहा है। लेकिन अभी हम किसकी बात कर रहे हैं, हम लंग्स से आने वाले प्योर ब्लड की बात कर रहे थे जो कहाँ जाएगा, लेफ्ट एट्रियम में पहले जाएगा। फाइन, तो कंफ्यूज बिल्कुल नहीं होना है, ठीक है। यहाँ से जब ये पूरा राइट वेंट्रिकल तक आ चुका है ब्लड, तो यहाँ से ये ब्लड कहाँ जाएगा, यहाँ से ये ब्लड जाएगा हमारा पल्मोनरी आर्टरी के थ्रू लंग्स तक जाएगा। पल्मोनरी आर्टरी के थ्रू ये कहाँ गया, लंग्स तक गया। अब लंग्स के अंदर आते आते हुए क्या होगा, ये कैपिलरीज के अंदर डिवाइड हो जाएगा और उसके बाद ये क्या, ये कौन सी कैपिलरीज होंगी, ये लंग कैपिलरीज होंगी। जब ये कैपिलरीज के अंदर डिवाइड हो चुका है तो उसके बाद क्या होगा, कैपिलरीज में डिवाइड होने के बाद सारे ही ब्लड के अंदर क्या होगा, यहाँ पर होगा गैसेस का एक्सचेंज। यहाँ पर क्या होगा, गैसेस का एक्सचेंज होगा। यहाँ पर ऑक्सीजन को ले लिया जाएगा, कार्बन डाइऑक्साइड को रिलीज कर दिया जाएगा। फिर ये पूरा ब्लड जो है ये किसमें जाएगा, पल्मोनरी वीन में जाएगा एंड उस पल्मोनरी वीन के थ्रू कहाँ आ जाएगा, left atrium then left ventricle के अंदर आ जाएगा ये ब्लड। और इसी को आगे फिर से क्या कर दिया जाएगा, सप्लाई कर दिया जाएगा। सो I hope कि आपको सारे पॉइंट जो मार्क करने थे वो अब मिल गए होंगे। ये भी क्लियर हो गया होगा कि किस तरह से इनका डायग्राम हम बना सकते हैं, क्या होता है हमारा डबल सर्कुलेटरी सिस्टम। अच्छा, एक क्वेश्चन और कि इसको डबल सर्कुलेटरी सिस्टम क्यों कहा जाता है? तो इसलिए क्योंकि हमारा ब्लड जो है पूरे एक सर्कल को कंप्लीट करने में हार्ट के अंदर दो बार आता है। देखो हार्ट के अंदर ये कितनी बार आया, दो बार आया। पहले यहाँ से आया पूरा ब्लड जो है यहाँ गया था पूरी बॉडी में, यहाँ से आया हार्ट में गया। हार्ट से ये सारा ब्लड कहाँ गया, लंग्स में गया। लंग्स से ये सारा ब्लड कहाँ से आया, हार्ट के अंदर आया। एंड हार्ट में आने के बाद अगेन वही प्रोसेस शुरू हो जाएगा। तो एक पर्टिकुलर सर्कल के अंदर हमारा जो ब्लड है वो हार्ट के अंदर दो बार आता है। That is why हम उसको कहते हैं कि डबल सर्कुलेटरी सिस्टम है, ये डबल सर्कुलेटरी सिस्टम है। चलो next question is what is the advantage of separate channels in mammals and birds for oxygenated and deoxygenated blood. अब देखो यहाँ पर देखो क्या हो रहा है, यहाँ पर ये जो हार्ट बना है आपको नजर आ रहा होगा कि यहाँ पर क्या है, बीच के अंदर लगा है सेप्टम। ये जो बीच के अंदर लगा है इसको हम क्या कहते हैं, सेप्टम कहते हैं। यहाँ ये जो टेढ़े आपको नजर आ रहे हैं ये क्या है, ये है वॉल्स। ये क्या है, ये है वॉल्स। अब ये जो वॉल्स है, ये वॉल्स क्या काम करते हैं, ये ब्लड फ्लो को एक यूनिडायरेक्शनल बना देते हैं, यानी कि एक ही डायरेक्शन में जाना है भैया आपको, आपको पीछे नहीं आना है। चलो इसके अंदर आपको नजर आ रहा होगा जो रेड ब्लड है वो तो प्योर ब्लड होता है और जो ब्लू ब्लड है वो इम्प्योर ब्लड होता है। फाइन। एंड इसके अंदर देखो सेपरेशन भी है, लेफ्ट एट्रियम है, लेफ्ट वेंट्रिकल है, राइट एट्रियम है, right ventricle. That means there are four chambers, four chambers है। लेकिन देखो हमें क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि why is the advantage of separate channels in mammals and birds of oxygenated and deoxygenated blood. इससे प्रीवियस वाले अगर हम ऑर्गेनिज्म की बात करें तो हमें पता है कि किसी के अंदर वन चैम्बर हार्ट था, किसी के अंदर टू चैम्बर हार्ट था, किसी के अंदर थ्री चैम्बर हार्ट था, लेकिन ह्यूमन बींग्स के अंदर, मैमल्स के अंदर, बर्ड्स के अंदर क्या होता है, फोर चैम्बर हार्ट होता है। ये फोर चैम्बर हार्ट क्यों होता है, because ये फोर चैम्बर जो है ये सेपरेटली डिवाइडेड होता है। दो चैम्बर होते हैं ऑक्सीजनेटेड ब्लड के लिए, दो चैम्बर होते हैं डीऑक्सीजनेटेड ब्लड के लिए। एक्चुअली ऐसा क्यों होता है, तो इसलिए बिकॉज जब ऑक्सीजनेटेड और डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को सेपरेट रखा जाता है तो ये ज्यादा अच्छे से ऑक्सीजन को ले पाता है, यानी ऑक्सीजन पूरी बॉडी के अंदर बहुत ही आसानी से पहुंच जाता है एंड उससे एनर्जी ज्यादा मिलती है। तो मैमल्स और बर्ड्स को ज्यादा एनर्जी की रिक्वायरमेंट होती है रादर देन की other animals. That is why इनकी बॉडी के अंदर फोर चैम्बर्ड हार्ट होता है और ये ऑक्सीजनेटेड एंड डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को सेपरेट रखते हैं ताकि इनको एनर्जी जो मिले वो ज्यादा क्वांटिटी में मिले, बिकॉज इनको रिक्वायर्ड भी ज्यादा क्वांटिटी में ही होता है। चलो आई होप कि आपको ये क्लियर हो गया है कि मैमल्स और इनका, देखो इनका आंसर आप कैसे लिखेंगे कि it is necessary to separate oxygenated and deoxygenated blood in mammals and birds because they need high energy. As I told you कि इनको हाई एनर्जी की रिक्वायरमेंट होती है, तो हाई एनर्जी चाहिए तो लार्ज अमाउंट ऑफ ऑक्सीजन चाहिए, कैसे मिलेगी, सेपरेशन से मिल जाएगी। सो आई होप कि ये क्वेश्चन आपको क्लियर हो गया होगा। So now the next question is how is required pH maintained in the stomach and small intestine. Small intestine and stomach के अंदर किस तरह से जो पीएच है उसको मेंटेन किया जाता है। देखो सबका पीएच मेंटेन करना बहुत जरूरी है बिकॉज कुछ ऐसे एंजाइम होते हैं जो कि एल्केलाइन एल्केलाइन जो एटमॉस्फेयर होता है उसके अंदर रिएक्शन करते हैं। कुछ ऐसे एंजाइम होंगे जो जिनको कि एसिडिक एनवायरनमेंट चाहिए। अब जिनको एसिडिक चाहिए वहां पर एसिड होना बहुत जरूरी है, जिनको एल्केलाइन चाहिए वहां पर एसिड को रिमूव करना बहुत जरूरी है। तो वैसे ही एक पीएच को मेंटेन करना पड़ता है, उसके बाद ही पर्टिकुलर एंजाइम जो है वो वर्क कर पाता है और डाइजेशन के प्रोसेस को कंटिन्यू कर पाता है। तो यहाँ पर अगर हम बात करें स्टमक की, तो स्टमक के अंदर एक एंजाइम होता है जिसको जो क्या होना है, पेप्सिन एंजाइम है। पेप्सिन क्या करता है, प्रोटीन का डाइजेशन करता है। तो इस पेप्सिन एंजाइम को अगर वर्क करवाना है तो उसे क्या करना पड़ेगा, एसिडिक नेचर देना पड़ेगा। तो आसपास का जो एनवायरनमेंट है उसका कैसा होना चाहिए, एसिडिक होना चाहिए। तो स्टमक के अंदर इस पीएच को मेंटेन करने के लिए, यानी उस स्टमक को एसिडिक बनाने के लिए क्या करना पड़ेगा, तो यहाँ स्टमक की वॉल के ऊपर कुछ सेक्रेशंस होते हैं। उन सेक्रेशंस के अंदर फर्स्ट सेक्रेशन क्या है, HCl, then आता है म्यूकस, एंड then एक और सेक्रेशन आता है दैट इज डाइजेस्टिव जूसेस। तो डाइजेस्टिव जूसेस तो क्या करते हैं, डाइजेस्टिव जूसेस सिर्फ और सिर्फ डाइजेशन करने का काम करेंगे, तो वो डाइजेशन के प्रोसेस को कंटिन्यू कर देंगे। लेकिन अगर हम बात करें HCl and mucus की, तो HCl क्या करता है, HCl स्टमक को एसिडिक बना देता है, स्टमक के एनवायरनमेंट को एसिडिक बना देता है। और इस एसिडिक नेचर की वजह से क्या होता है, पेप्सिन जो है वो प्रोटीन के डाइजेशन को स्टार्ट कर पाता है, अदरवाइज वो पेप्सिन वर्क ही नहीं कर पाता। तो पेप्सिन को एक्शन में लाने के लिए क्या हुआ, स्टमक की वॉल के ऊपर से कौन सिक्रेट हुआ, HCl secrete हुआ। और इस HCl के सिक्रेट होने की वजह से जो स्टमक के अंदर का नेचर था, यानी वहां का जो पीएच था स्टमक का, वो मेंटेन हो गया और वो बैलेंस होकर किसमें आ गया, एसिडिक नेचर में आ गया। दैट इज वाई यहाँ पर डाइजेशन का प्रोसेस कंटिन्यूअस चलता रहेगा। फाइन। लेकिन अगर हम बात करें यहीं पर स्मॉल इंटेस्टाइन की, तो स्मॉल इंटेस्टाइन में क्या होगा, स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर लीवर से आएगा एक बाइल जूस। लीवर जो है क्या करता है, एक बाइल जूस सिक्रेट करता है और लीवर से वो बाइल जूस कहाँ आएगा, स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर आएगा। और जो स्टमक से जितना भी फूड डाइजेस्ट होकर स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर गया है, अब वो अभी कौन सा नेचर में है, वो अभी एसिडिक नेचर के अंदर है, यानी कि उसको एल्केलाइन करना पड़ेगा। अब उसको एल्केलाइन करने के लिए क्या हुआ, जो लीवर था, लीवर ने क्या किया, बाइल जूस सिक्रेट किया और इस लीवर के बाइल जूस की वजह से क्या होगा, स्मॉल इंटेस्टाइन जो है वो एल्केलाइन हो जाएगी और उसके बाद उसके अंदर का जो डाइजेशन है वो कंटिन्यूअसली चलता रहेगा। फाइन। तो पहले क्या हो रहा था, स्टमक के अंदर HCl secrete हुआ एंड सेकंड स्मॉल इंटेस्टाइन में कौन आया, लीवर से बाइल जूस आया जो उसके पीएच को मेंटेन कर रहा है फॉर दी डाइजेशन। चलो नेक्स्ट थिंग पे आ जाओ। Next thing is draw a label diagram of stomata. देखो जहां पर आ जाए ना कि ड्रॉ करना है तो वहां तो बिल्कुल कंफ्यूज मत होना, डायग्राम तो हमेशा याद होने चाहिए और पूरे चैप्टर के डायग्राम ना अच्छे से अच्छे से अपने माइंड में सेट कर लो कि हाँ जहां पर ये नाम आएगा तो ये डायग्राम होगा, वो नाम आया तो ये डायग्राम होगा। इससे सारा कुछ लर्न करना है।
एंड डायग्राम के अंदर जो लेबल्स होते हैं वो लेबल भी लर्न करना है। ऐसा नहीं कि लेबल लर्न नहीं करना, नहीं, लेबल भी लर्न करना है बिकॉज अब हम छोटे बच्चे नहीं रहे ना। So draw label diagram of stomata, list two functions for stomata. Stomata के दो फंक्शंस बताने हैं एंड सेकंड थिंग स्टोमेटा को बनाना कैसे है। तो देखो एक फ्लावर जैसा स्ट्रक्चर बनाना है, फ्लावर मत बना देना लेकिन फ्लावर जैसा कुछ स्ट्रक्चर बनाना है। बेसिकली ये स्टोमेटा होता क्या है, तो ये लीफ के ऊपर टाइनी पोर्स होते हैं। लीफ के ऊपर टाइनी पोर्स मतलब बहुत माइनर माइनर छोटे छोटे से होल्स होते हैं और वो होल क्या कहलाते हैं, वो होल स्टोमेटा कहलाते हैं। और ये होल बेसिकली काम क्या करते हैं, तो ये गैसेस के एक्सचेंज में हेल्प करते हैं। ये गैसेस के एक्सचेंज में हेल्प करेंगे या फिर ये हेल्प करेंगे ट्रांसपिरेशन के अंदर। तो गैसेस के एक्सचेंज में किसने हेल्प की, स्टोमेटा ने। ट्रांसपिरेशन में किसने हेल्प की, स्टोमेटा ने। तो यही दो क्या हो गए इसके फंक्शन। एंड इस स्ट्रक्चर को बनाना कैसे, तो देखो इस तरह का हम बनाएंगे स्ट्रक्चर, पूरा फ्लावर जैसा स्ट्रक्चर होगा। These are two guard cells, ये दो क्या है, ये गार्ड सेल्स है। ये स्टोमेटा की क्या है, गार्ड सेल्स है। जब गैस, जब कार्बन डाइऑक्साइड को अंदर की तरफ लेना होता है, इनटेक करना होता है, तो ये ओपन हो जाता है। लेकिन जैसे ही इसके अंदर से ऑक्सीजन को रिलीज करना है तो ये क्या होगा, ओपन हो जाएगा। फाइन। एंड यहाँ देखो इसके अंदर क्या होता है, ग्रीन कलर के, ये देखो ये जो ग्रीन कलर के डॉट्स आपको नजर आ रहे हैं, ये डॉट्स क्या है, तो these are, these are, these are chloroplast. ये क्या होता है, क्लोरोप्लास्ट होते हैं। अब ये क्लोरोप्लास्ट क्या करते हैं, तो ये क्लोरोप्लास्ट जो है ये वो ग्रीन कलर का स्ट्रक्चर है जिसकी वजह से पूरी लीफ को क्या मिला है, ग्रीन कलर मिला है। तो लीफ का ग्रीन कलर किसकी वजह से होता है, क्लोरोप्लास्ट की वजह से होता है। और ये स्टोमेटा के अंदर जो ये ग्रीन कलर के आपको पोर्स नजर आ रहे हैं, जो मैंने अभी ब्लैक कर दिया था, कोई बात नहीं, इसको ग्रीन कर देते हैं आपके लिए। चलो, तो ये जो ग्रीन वाले स्ट्रक्चर्स है ये क्या है, ये क्लोरोप्लास्ट होते हैं। चलिए, और ये क्या है, ये स्टोमेटल ओपनिंग है। ये स्टोमेटा जब ओपन होगा तो स्टोमेटल ओपनिंग है। And these are the guard cells, दो गार्ड सेल्स होते हैं इनके पास में, जो क्लोज हो सकते हैं, ओपन हो सकते हैं, क्लोज हो सकते हैं। ओपन कब होगा, जब गैस को एक्सचेंज करना होगा। जब कुछ नहीं करना तो क्या हो जाएगा, क्लोज हो जाएगा। जब रिलीज करना है तब क्या होगा, ओपन हो जाएगा। लेना है तब भी क्या होगा, ओपन हो जाएगा। लेकिन कुछ नहीं करना है अभी तो, ना देना है ना लेना है, तो ये बंद हो जाएगा, रेस्ट करेगा उस टाइम। फाइन। और यही स्टोमेटा ट्रांसपिरेशन में भी हेल्प करता है। तो देखो यही दो हो गए, गैसियस एक्सचेंज में हेल्प करेगा, plant loses water through stomata, stomata के थ्रू ही प्लांट जो है वाटर को लूज करता है। Next question is leaves of a healthy potted plant were coated with Vaseline to the block of stomata. Will this plant remain healthy for long? State three reasons for your answers. देखो leaves of a healthy potted plant, एक हेल्दी पॉटेड प्लांट था, उसकी जो लीव्स है उसको किससे कोट किया गया, वैसलीन से कोट किया गया। मतलब ये जो लीफ है बहुत हेल्दी लीफ थी, इसके ऊपर क्या कर दिया गया, देखो वैसलीन को लगा दिया गया है। और जब ये वैसलीन इसके ऊपर लग चुकी है तो क्या हो गया, स्टोमेटा पूरा ब्लॉक हो चुका है। तो स्टोमेटल ओपनिंग जो थी वो पूरी ब्लॉक हो गई, स्टोमेटा को ब्लॉक कर दिया गया। Will this plant remain healthy for long?
Is it? No, बिल्कुल भी नहीं। प्लांट जो है वो लॉन्ग पीरियड ऑफ टाइम तक अब हेल्दी नहीं रह सकता। क्यों नहीं रह सकता? तो देखो, जब स्टोमेटा जो है वो क्लोज हो जाएगा तो क्या होगा, गैसेस का एक्सचेंज नहीं होगा, गैसियस एक्सचेंज नहीं होगा। सेकेंड थिंग, फोटोसिंथेसिस नहीं हो पाएगा, एंड द थर्ड थिंग कि ट्रांसपिरेशन नहीं होगा। और तीनों ही चीजें प्लांट बॉडी के लिए बहुत ही ज्यादा जरूरी होती है, बहुत ही ज्यादा जरूरी। और तीनों ही चीजें नहीं होगी तो क्या होगा, प्लांट बॉडी सर्वाइव नहीं कर पाएगी। अब इवन एक नॉर्मल ह्यूमन बीइंग की बात कर ले या किसी लिविंग ऑर्गेनिज्म की बात कर लेते हैं, अगर मैं बोलूँ उसका हार्ट काम करना बंद कर दे तो कैसा होगा, हार्ट ने ऑक्सीजन को पंप करना बंद कर दिया, वो स्टमक ने फूड को डाइजेस्ट करना बंद कर दिया, तो कैसा होगा, तो वो लिविंग ऑर्गेनिज्म सर्वाइव नहीं कर सकता। सेम वैसे ही जब प्लांट बॉडी के ऊपर, लीफ के ऊपर ये स्टोमेटा को जब क्लोज कर दिया जाएगा वैसलीन के थ्रू, तब क्या होगा, इसके ऊपर ट्रांसपिरेशन नहीं होगा, इसके अंदर गैसेस का एक्सचेंज नहीं होगा, एंड इसके अंदर जो फोटोसिंथेसिस है वो भी नहीं हो पाएगा। जब ये सारा ही नहीं होगा, इनको खाना पानी प्रॉपर नहीं मिलेगा, इनको आ, सांस लेने के लिए ऑक्सीजन नहीं मिलेगी, ना ही फोटोसिंथेसिस करेंगे तो कार्बन डाइऑक्साइड को रिलीज कर पाएंगे, तो क्या होगा, जब ये तीनों ही चीजें नहीं हो रही है, इसका मतलब है कि प्लांट बॉडी जो है वो सर्वाइव बिल्कुल भी नहीं कर सकती है, बिल्कुल सर्वाइव नहीं कर सकती है। यहाँ पर प्लांट बॉडी जो है वो डेड हो सकती है। चलो, आई होप कि क्वेश्चन क्लियर हो गया होगा। This will be your answer now. So यहाँ हमारे Important Questions कंप्लीट होते हैं। आई होप कि अब आपको लग रहा होगा कि चैप्टर, हाँ, काफी हद तक हमारा चैप्टर रिवाइज हो चुका है, हमने कई बार चीजों को रिवाइज कर लिया है, कई बार उनको पढ़ लिया है। तो अब एग्जाम के अंदर आई डोंट थिंक कि आपको कहीं भी कोई भी प्रॉब्लम आने वाली है। तो अब हम Next video में मिलते हैं हमारे नए चैप्टर के Important Questions के साथ में। Thank you so much.